हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हालचाल है? उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत बढ़िया होंगे। मैं मोहित यादव आपको पढ़ाता हूं जीव विज्ञान, और जीव विज्ञान जो मैं आपको यहां पर पढ़ाने जा रहा हूं ये Class 9 के बच्चों के लिए है। ये Uday batch, Uday batch class 9 के प्यारे प्यारे बच्चों के लिए है और मैं आपको जीव विज्ञान पढ़ाता हूं बेटा, ठीक है। और इस जीव विज्ञान में हम लोग जो चैप्टर आज डिस्कस करने वाले हैं वो बहुत ही मजेदार चैप्टर है। क्यों? क्योंकि बेटा वो चैप्टर जुड़ा है आपके आसपास के वातावरण से, आपके आसपास के एनवायरनमेंट से। इनफैक्ट हम ये भी कह सकते हैं कि ये चैप्टर जो है जिसका नाम है कि हम बीमार क्यों होते हैं, तो अब आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा, है ना। और बहुत से बच्चे सोच रहे हैं सर हमको क्या ही पता कि हम क्यों बीमार होते हैं, है ना। अब बहुत से बच्चे सोच रहे होंगे सर क्या पता क्यों बीमार होते हैं। बहुत से बच्चे सोच रहे होंगे सर आ, पता नहीं क्या है, बीमार ही बने रहते हैं, है ना, सही नहीं होते, एक सही हो जाओ फिर दूसरी बीमारी हो जाती है, फिर सही हो फिर दूसरी बीमारी हो जाती है, समझ में ही नहीं आता है। तो ये जो चैप्टर है ना, हम बीमार क्यों होते हैं, ये चैप्टर पूरा पूरा बेटा आपसे रिलेटेड है, समझे ना। वैसे भी हमने आपको पहले बताया है कि जो जीव विज्ञान है ना, वो जीव विज्ञान बेटा पूरा का पूरा जो है आपसे रिलेटेड है, है ना। क्यों? क्योंकि इसमें हम जो कुछ भी पढ़ते हैं वो एक तो अपने बारे में डिस्कस करते हैं, ठीक है, और इसके अलावा अपने आसपास के वातावरण में हो रही जो चीजें हैं, अपने एटमॉस्फेयर के बारे में है, है ना, पेड़ पौधों के बारे में डिस्कस करते हैं, छोटे छोटे जीव जंतुओं के बारे में डिस्कस करते हैं, जैसा कि हम लोगों ने पिछले वाले चैप्टर में पढ़ा था जिसके बारह बारह लेक्चर गए थे, है ना। मुझे समझ में आ रहा है कि तुम लोग वो बारह लेक्चर्स पढ़ करके थक गए होगे, सर कभी खत्म होने वाला है ये चैप्टर। तो कोई नहीं, टेंशन नहीं लेने का, टेंशन नको बिल्कुल। तो ये जो चैप्टर है ना, इसमें हम लोग अब डायरेक्टली जो है पढ़ेंगे ऐसी चीजों के बारे में कि हम आखिर क्यों बीमार हो जाते हैं, ऐसा क्या रीजन होता है, ऐसे कौन-कौन से रीजन होते हैं जो बीमारी का कारण बनते हैं। अब समझो बेटा ये कितना ज्यादा महत्वपूर्ण चैप्टर है आपके लिए, ठीक है ना। एग्जाम के पर्सपेक्टिव से तो देखो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, एग्जाम के लिहाज से तो चैप्टर, हर चैप्टर महत्वपूर्ण है, लेकिन बेटा ये जो चैप्टर है ना कि हम बीमार आखिर क्यों होते हैं, ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है किसके लिए? आपके लिए। क्यों? अगर आप स्वस्थ रहेंगे तभी आप क्या रहेंगे, मस्त रहेंगे, ठीक है ना। तो स्वस्थ रहो, मस्त रहो, लेकिन स्वस्थ रहने के क्या-क्या कारण हैं, किस तरह से हम लोग स्वस्थ रह सकते हैं, किस तरह से कोई बीमारी हमको नहीं लगेगी, ऐसा हम लोग क्या कर सकते हैं, या फिर कुछ हमारी ही ऐसी कमियां होती हैं जिसकी वजह से हम बीमार पड़ जाते हैं, क्या रीजन है, क्या कारण है कि हम अक-, लोग अक्सर जल्दी जल्दी बीमार हो जाते हैं, या फिर कोई बड़ी बीमारी या कोई छोटी बीमारियां हम लोगों को क्या कर लेती हैं, ग्रसित कर लेती हैं, जिसकी वजह से फिर हम लोगों को बुखार आ जाता है, है ना, फीवर आता है, या और भी कोई बहुत सारी बीमारियां धीरे धीरे करके हो जाती हैं, ठीक है ना। आप लोगों ने अक्सर सुना है, आजकल तो भाई साहब एक नई बीमारी चल रही है यार, कौन सी? बीपी तेज होने की, है ना। आप लोगों ने देखा होगा, आप लोग अगर अपने घर के अगर आस पड़ोस में देखो तो अगर आप चार घर में जाओगे तो बेटा चार घर में से दो घरों में तुमको ऐसा कोई ना कोई बंदा जरूर मिल जाएगा जिसको क्या होगी, बीपी की दिक्कत होगी, जिसको शुगर की दिक्कत होगी, है ना। ये दिक्कत तो मतलब आजकल बहुत कॉमन हो गई है, हर चार घर में से दो घर में ये समस्या मिल ही मिल ही जाएगी। तो अब समझना ये है कि इस चैप्टर में हम ये तो समझेंगे ही कि हम आखिर क्यों बीमार होते हैं, क्या कारण है, लेकिन हम ये भी समझेंगे कि आखिर इन बीमारियों से कैसे बचा जा सकता है। आप तो इतने छोटे-छोटे बच्चे हैं, अगर आप लोग ही अगर बीमार रहने लगेंगे तो फिर देश के भविष्य का क्या होगा, है ना। आफ्टर ऑल आप ही तो देश का भविष्य हैं, है भाई, तुम ही तो देश का भविष्य हो ना। आज पढ़ रहे हो, कल को डॉक्टर बनोगे, इंजीनियर बनोगे, है ना, जो है भारत सरकार की सर्विस में जाओगे, वहां की लोक सेवाओं में जाओगे, है ना, या राज्य सरकार की सेवाओं में जाओगे, किसी भी तरह की आप नौकरी करोगे तो क्या करोगे, देश की सेवा करोगे। तो देश की सेवा करने के लिए क्या होना चाहिए, पहले तो जुनून, भाई साहब तगड़ा जुनून होना चाहिए कि नहीं बस भाई कुछ कर दिखाना है, है ना। तो एक तो जुनून होना चाहिए, लेकिन दूसरी बात कि भाई साहब अगर आप स्वस्थ नहीं रहेंगे तो आप किस तरीके से सेवा कर पाएंगे, अगर आप स्वस्थ नहीं रहेंगे तो किस तरीके से आप पढ़ाई कर पाएंगे, अगर आप स्वस्थ नहीं रहेंगे तो फिर खेलेंगे कूदेंगे कैसे। देखते हो ना कि जब हम बीमार हो जाते हैं तो क्या होता है, फिर मन नहीं करता कुछ, यार आज कुछ मन नहीं है यार, है ना, बड़ा अजीब सा लग रहा है, फीवर आ रहा है, आज मेरा मन नहीं है, ना कुछ खाने का मन है ना खेलने का मन है, बस लेटे रहने दो। तो भाई साहब बहुत ज्यादा जरूरी क्या है, आपका स्वस्थ रहना, क्योंकि स्वस्थ रहोगे तो मस्त रहोगे। तो चलिए चैप्टर की शुरुआत करते हैं। आपको पता लग ही गया होगा कितना ज्यादा मजेदार चैप्टर है ये, है ना। कुछ भी रटना नहीं है, सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, लेक्चर को सुनना है, है ना। कोई नोट्स नहीं बनाना, कुछ नहीं बनाना है, क्योंकि जितना आपको यहां पर पढ़ाया जा रहा है इसकी जो पीडीएफ है वो आपको यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओगे, वहां पर आपको इसका लिंक मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड सारी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हो। और इस चैप्टर में तो तुमको कुछ लिखना ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, मजे से आराम से बैठे रहो, सुनते रहो, है ना, और आराम से चाय का आनंद लेते रहो। तो चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि आज हम लोग किस किस टॉपिक के बारे में, भाई चैप्टर तो है कि हम बीमार क्यों होते हैं, लेकिन अब ये एक लेक्चर में नहीं, ये इसके बहुत ज्यादा लेक्चर भी नहीं लगेंगे, अप्रॉक्स तीन से ला चार लेक्चर में ये जो है चैप्टर आपका क्या होगा, खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो तीन से जो चार लेक्चर होंगे, सारे ही लेक्चर है ना एक से एक धुआंधार एकदम मजेदार होंगे, ठीक है ना। बने रहो मेरे साथ और देखते हैं कि आज हम लोग क्या क्या टॉपिक को यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। तो जिन टॉपिक्स को हम लोग आज यहां पर डिस्कस करने वाले हैं बेटा, वो टॉपिक क्या है, तो सबसे पहला टॉपिक है स्वास्थ्य और इसका बिगड़ना। सबसे पहला टॉपिक क्या है? स्वास्थ्य और इसका बिगड़ना। तो चर्चा ही यही हो रही है यहां पर कि जो स्वास्थ्य है, स्वास्थ्य मतलब का मतलब क्या है? हेल्थ है ना, जो हमारी हेल्थ है, किस तरीके से हम मस्त रह सकते हैं, ठीक है। और सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी बात क्या है? इसका बिगड़ना। हम लोगों को क्या करना है? हम लोगों को ध्यान देना है किस पे? अपने स्वास्थ्य के बिगड़ने पे, ठीक है ना। अगर स्वास्थ्य बिगड़ गया, अभी बताया ना मैंने कि अगर बेटा जरा सा भी अगर आपको फील हुआ कि नहीं मुझको बुखार जैसा लग रहा है, सर्दी जुकाम खांसी कुछ अगर हो गया, तो बताओ, अच्छा अगर जुकाम हो जाता है, खांसी हो जाती है, तो अनकंफर्टेबल फील होता है ना, है ना। अब मान लो क्लास में बैठे हैं, है ना, अब एक दो बार खांसी आना तो एक अलग बात है, लेकिन अब मान लो क्लास में बैठे हो और बार बार खांसी आ रही है, तो बाकी लोग भी डिस्टर्ब हो रहे हैं और आप खुद भी डिस्टर्ब हो रहे हो, है ना। तो बड़ा ही एक अजीब सा एक वीकनेस आ जाती है, जिसको हम लोग कहते हैं ना, जुकाम खांसी जब ज्यादा हो जाता है तो क्या होता है, एक वीकनेस आ जाती है, शरीर में कमजोरी आ जाती है। तो हम कैसे स्वस्थ रहेंगे, कैसे हम मस्त रहेंगे, इसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी क्या है जानना कि हमारा स्वास्थ्य किस तरीके से बिगड़ सकता है, इसका बिगड़ना क्या कारण है इसके बिगड़ने के, और उन पे हम लोगों को काम करना है, उस पे ध्यान देना है कि हम ये काम अगर नहीं करेंगे तो हमारा स्वास्थ्य नहीं बिगड़ेगा, ठीक है ना। जैसे कि सबसे पहली चीज मैं आपको बता दूं, सबसे पहली चीज क्या, एक छोटी सी बात कि अक्सर जब भी आप खाना खाने जाएं, आप लोगों ने सुना भी है, आप लोग जानते भी हैं, लेकिन फिर भी हम यहां पर आपको बता रहे हैं, क्यों? क्योंकि आप लोग करते नहीं हैं। अब बहुत से बच्चे सोच रहे हैं सर मैं तो करता हूं, आपने क्यों कह दिया मेरे को कि मैं नहीं करता हूं, मैं तो करता हूं सर, ये गलत बात है। अरे तो टेंशन क्यों ले रहे हो भाई, मैं उनको कह रहा हूं जो नहीं करते हैं, ठीक है। क्या करना है, खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद तो हाथ तो धुलना ही है भाई साहब, ठीक है, हाथ धुलो, ठीक है। क्या करो, हाथ धुलो। तो भैया हाथ धुलो अपने, ठीक, कब? खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद। खाना खाने से पहले तथा बाद में, ठीक है ना। तो भैया खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद आपको क्या करना है, कंपलसरी, कंपलसरी क्या करना है आपको, हाथ धुलना है। हाथ के साथ आपको पैर भी धुलने हैं, ठीक है ना। जब भी खाना खाने जाओ तो हाथ पैर मुंह सब धुलो, ठीक है ना। अब बहुत से गए खेल कूद के आए, बैठे गए, मम्मी खाना दे दो, हाँ बेटा खाना ले आए और बस खा लिया। अब आपके हाथों में क्या है, बैक्टीरिया, जीवाणु, विषाणु बड़े बड़े तुमको नहीं दिखते हैं, तुम नहीं देख पाओगे, माइक्रोस्कोप सूक्ष्मदर्शी की सहायता से दिखेंगे। अभी भी इस समय भी हाथ में क्या है, बैक्टीरिया है। अभी नुकसान नहीं करेंगे तुमको, ये टेंशन नहीं लेने का, अभी तुमको नुकसान नहीं करेंगे। कब करेंगे? जब तुम कुछ खाओगे, तुमने कुछ खाया, तुमने कोई फ्रूट्स लिया, तुमने कोई फल लिया और उसको ऐसे करके खा लिया। अब ये बैक्टीरिया कहां चला गया? तुम्हारे मुंह के अंदर। अब जैसे ही ये बैक्टीरिया तुम्हारे मुंह के अंदर गया ना भाई साहब, अब ये अपना काम कर देगा चालू और तुम्हारा काम कर देगा तमाम, समझे ना? हाँ, जैसे ही ये बैक्टीरिया या कोई वायरस तुम्हारे शरीर के अंदर गया तो तुम्हारा काम तमाम करना चालू कर देगा, अपना रिप्रोडक्शन करेगा, अपनी संख्या बढ़ाएगा और तुमको बीमार करेगा, तुम्हारी बॉडी से न्यूट्रिशन लेगा, पोषण लेगा और तुमको नुकसान पहुंचाएगा, ठीक है। इसलिए तो ये वायरस, ये बैक्टीरिया, ये प्रोटोजोआ हमारे शरीर के अंदर ना जा पाए, उसके लिए पहली चीज तो कि हमको हाथ धुलना है। दूसरी बात, आप जो कुछ भी खा रहे हो, अब खाना नहीं, जैसे आप कोई भी फल खा रहे हो, ठीक है ना, या कोई भी चीज आप खा रहे हो, खीरे खा रहे हो, ककड़ी खा रहे हो आप, हालांकि इस समय तो ककड़ी का सीजन ही नहीं है, है ना, वो तो जनवरी के आ, आ, कब आता है वो, जून के आसपास, है ना, मई जून, जब गर्मी रहती है तब ये ज्यादा आती है, लेकिन खीरे अभी भी मिलते हैं, ठीक है ना, मूली मिलती है, है ना। इसके अलावा जितने भी फल हैं, जैसे फल को ले लेते हैं, फल और सब्जियां, मतलब मैं आपको क्या बता रहा हूं, मैं आपको यह बता रहा हूं कि किस तरीके से आप क्या रह सकते हैं, स्वस्थ रह सकते हैं और अपने स्वस्थ को बिगड़ने से बचा सकते हैं। तो ये तो मतलब बहुत प्राइमरी, बहुत छोटी, बहुत बेसिक चीज है जो आपको करनी ही करनी है। अक्सर आप लोग या अक्सर हर कोई व्यक्ति इसी वजह से क्या हो जाता है, बीमार पड़ता है। अक्सर जो छोटी-छोटी बीमारियां हैं वो सिर्फ इसी की वजह से होती हैं। चाहे टाइफाइड ले लो, टाइफाइड क्यों होता है? Due to contaminated food and water. आपने पानी, पानी पिया आपने, अब पानी वो खुला रखा था, ठीक है ना, बाल्टी में या गिलास में या बोतल में पानी क्या आपने भर के रख लिया, उसको ढका ही नहीं, अब वो रख लिया, अब वो एक घंटे से रखा है, तुम लोग खेल के आए या मान लो पढ़ के उठे और क्या किया, उस पानी को उठाया पी लिया। अब जैसे मान लो ये गिलास है, ठीक है ना, अब इस गिलास में पानी है, अब मैंने पानी पिया और पानी को मैंने ऐसे यहां पर रख दिया टेबल पे, ठीक है ना। अब मैं पढ़ाता रहा पढ़ाता रहा, एक घंटे तक मैंने पढ़ाया और फिर मैंने इसी पानी को उठाया और इसको पी लिया। अब इसमें क्या होगा, इस गिलास में जो पानी है ना, उसमें बहुत छोटे छोटे से क्या होंगे, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, सूक्ष्म जीव होंगे, है ना, जो हमको दिखते नहीं है लेकिन वो इसमें गिर जाएंगे। क्यों? क्योंकि खुला है, वातावरण यहां पे खुला है, तो बाहर से क्या होंगे, अब ढका है नहीं उसको, तो इसमें जीवाणु, विषाणु, प्रोटोजोआ ये सब क्या है इसमें आ जाएंगे। अच्छा, हमको दिखते भी नहीं। अब अगर इसमें मच्छर गिर गया तो तुम उसको मच्छर को निकाल के ऐसे फेंक दोगे, फिर पानी पी लोगे, ए जी, है ना, मतलब मच्छर को निकाला और फिर तुमने पानी पी लिया, हालांकि नहीं पियोगे, है ना। अगर मान लो मच्छर मक्खी गिर गया तो तुमको दिखेगा कि देखो इसमें मच्छर पड़ा है, मक्खी पड़ी है, मम्मी ये पानी गंदा हो गया, उसको पानी को हटा दो। लेकिन ऐसे सूक्ष्म जीव जो तुमको नहीं दिखते हैं और इस गिलास में पड़े हुए हैं, है ना, वो तुमको दिख नहीं रहे क्योंकि वो बहुत छोटे हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, और तुमने क्या किया, उस पानी को पी लिया, ठीक है ना। इसीलिए मैं गिलास में नहीं पीता हूं, किसमें पीता हूं, मैं यूज करता हूं बॉटल, है ना। अब ये बॉटल क्या है, बंद है भाई साहब, है ना। अब मैंने क्या किया, इसको खोला, ठीक, मुझे प्यास लगी थी, मैंने पानी भी लिया, फिर मैंने इसको क्या किया, ऐसे इसको बंद करके और अब रख दिया, ठीक। अब मैं काफी देर तक पढ़ाता रहूंगा, है ना, जब भी जितनी देर भी मेरा काम है या आपका जितनी देर भी काम है आपने किया, और फिर आपको थोड़ी देर बाद प्यास लगाई, अब आप क्या करोगे, आप फिर से बोतल उठाओगे या गिलास उठाओगे और उसको खोलोगे, ठीक, क्योंकि अभी ये बंद है तो कोई भी सूक्ष्म जीव या कोई भी बड़ा जीव, चाहे मक्खी हो मच्छर हो, इसमें कैसे घुसेगा बताओ, कोई पॉसिबिलिटी है? देखो इसको उल्टा कर दो पानी गिरेगा नहीं, मतलब ना कुछ आ सकता है ना कुछ जा सकता है। तो ये पानी क्या है, ये पानी साफ है। क्या है ये पानी? ये पानी साफ है। और गिलास में भरा हुआ जो पानी है, जो खुला रखा है, वो कैसा है, वो कंटामिनेटेड है। कंटामिनेटेड का मतलब संक्रमित पानी है, दूषित पानी है। तो तुमको किस पानी का इस्तेमाल करना है? अब ये मैं बोतल का प्रचार नहीं कर रहा हूं यहां पे, मैं ये बता रहा हूं कि तुमको अगर गिलास से, पहली बात तो पानी गिलास से पीना चाहिए, बोतल से नहीं पीना चाहिए, ठीक है। उसके और भी बहुत सारे रीजन हैं, वो हमारे शरीर से जुड़े हुए हैं, लेकिन पानी हमेशा किससे पीना चाहिए, गिलास से। तो अब इसके लिए क्या किया जा सकता है, तो इसको आप जैसे ढक के रख दो, कोई प्लेट यहां पे नहीं है, कोई प्लेट करो तो आप उसको प्लेट को क्या करो, आप उसको ढक के रख दो। जैसे कि यहां पर एक टिश्यू पेपर है, है ना, तो आपने क्या किया, इसको ऐसे ढक के रख दिया। अब आप इसको ऐसे ढक के रख दो और जब भी तुमको प्यास लगे इसको खोल के ऐसे आराम से पानी पी लो। तो ये पानी क्या है, ये पानी सही होगा, ठीक। तो हमें क्या करना है, जो फल हैं या जो सब्जियां हैं, जो मम्मियां या जो मम्मी या पापा जो सब्जी लाते हैं ना, है ना, धनिया है, मिर्चा है, पालक है, गोभी है, मटर है, और बहुत सारी सब्जी है भाई साहब, ये जितनी भी सब्जियां हैं सबको क्या करना है, धुलना है। फल तथा फल तथा सब्जियों को इस्तेमाल करने से पहले धुलें, ठीक है ना। फल और सब्जियों को इस्तेमाल करने से पहले धुलें, ठीक है। ये तो मतलब बेसिक काम है। आप कोई फल खा रहे हैं, आपको केला खाना है, पहले क्या करो, धुल लो। आपको सेब खाना है, पहले क्या करो, धुल लो। खीरा खाना है, पहले उसको अच्छे से वॉश कर लो, ठीक है ना। आप कोई सब्जी का इस्तेमाल कर रहे हो, ठीक है ना, मटर, मटर जैसे आपने घर में बनाई या मम्मी ने मान लो मटर बनाई, तो क्या करना है, मटर को छील करके मटर के जो दाने हैं, आपको तो सर वो तो छिक्कल के अंदर है, फिर भी उसको क्या करो, एक बार पानी से चला के धुल लो। धुलना ही तो है, कितना टाइम लगता है, एक मिनट भी नहीं लगता है, है ना। अब आपको सेब खाना, आपका सेब खाने का मन कर रहा है, आप गए, आपने ना तो हाथ धुले और ना सेब धुला, उठाया सेब ऐसे खा लिया, सेब भी गंदा, क्यों? क्योंकि उसमें क्या है, छोटे छोटे सूक्ष्म जीव हैं, तुम्हारे हाथ में भी सूक्ष्म जीव है। अब आपने क्या किया, उसको खा लिया, ठीक है। या कोई फल, सेब या केला या अनार कुछ भी आपने जो है छील के काट के उसको रख दिया और उसको ढका नहीं, है ना, वो बहुत देर तक रखा है, तो उसमें ऐसी चीजों में क्या होता है, ऐसी चीजों में सूक्ष्म जीव आ जाते हैं, ठीक है ना। तो फल और सब्जियों को इस्तेमाल करने से पहले क्या करना है, धुलना है, ठीक है ना। संक्रमित पानी और संक्रमित भोजन का इस्तेमाल नहीं करना है। अब ये संक्रमित पानी तो मैंने अभी आपको बताया, पानी को खुला हुआ नहीं रखना है, पानी को हमेशा ढक के रखें। क्या करें, पानी को हमेशा ढक के रखें, ठीक है। ये भी लिख देते हैं, पानी को हमेशा ढक कर रखें, ठीक है। तो आज ये तुमको एग्जाम में नहीं लिखना है, ठीक है। कुछ चीजें ऐसी हैं जो सिर्फ आपको समझनी है। मैंने क्या बताया, आज का लेक्चर या इस चैप्टर के जितने भी लेक्चर हैं वो आपको सिर्फ और सिर्फ समझना है, ठीक है ना। अगर आप समझ जाओगे तो आप एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा उसको आसानी से लिख सकते हो। एग्जाम में पेपर में किस तरह के क्वेश्चन आएंगे आगे हम आपको वो भी दिखाएंगे, किस तरह से लिखना है वो भी बताएंगे। लेकिन सबसे पहले जो हमारे लिए जरूरी है वो क्या है, स्वास्थ्य और इसके बिगड़ने को रोकना। क्यों? क्योंकि भाई साहब स्वास्थ्य का क्या है, एक अपना महत्व है। स्वास्थ्य का क्या है, स्वास्थ्य का अपना महत्व है, ठीक है ना। तो अपने स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए, अपने आप को हेल्दी रखने के लिए ये तीन चीजें जो मैंने आपको बताई हैं ये आपको कंपलसरी करना है, मतलब करना ही करना है। क्या करना है आपको, हमेशा खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद क्या करना है, हाथ धुलना ही धुलना है। क्यों? अगर आपको स्वस्थ रहना है तो, ठीक है ना। सुबह उठ के आप सभी ब्रश करते होंगे, करते ही है, ठीक है। और लेकिन रात को सोने से पहले भी आपको क्या करना है, ब्रश करना है। क्यों? क्योंकि हमारे दांतों में जो दांतों के अंदर जो छोटे छोटी सी छेद होते हैं, जगह होती है, वहां पर क्या होता है, जीवाणु इकट्ठा हो जाते हैं, ठीक है। अब आप रात में खा पी के बढ़िया सो गए, अब वो जीवाणु क्या करेंगे, जो थोड़ा बहुत खाना रह गया है ना, जो छोटे छोटे जो खाने के कण होते हैं वो दांतों में रह जाते हैं, तो अब वो जीवाणु क्या करेंगे, उसको ले लेंगे, है ना। उससे क्या करेंगे, अपने पोषण को प्राप्त करेंगे, अपनी संख्या को बढ़ाएंगे, और जब वो ज्यादा मात्रा में हो जाएंगे तो फिर सुना ना, दांत में कीड़े लग जाते हैं, है ना। अक्सर आप लोगों ने अपनी दादी से, दादा से, या नाना नानी से, या फिर आजकल तो मतलब अक्सर मम्मी पापा के भी लग जाते हैं, ठीक है ना। तो आप लोग ये भी देखेंगे कि मम्मी पापा के भी, मम्मी या पापा के किसी के या किसी और के दांतों में क्या हो जाते हैं, कीड़े लग जाते हैं। तो दांतों में कीड़े लगने का क्या रीजन है, किस तरह से आप अपने दांतों को मजबूत बना सकते हो, उसके लिए तुमको क्या करना पड़ेगा, अभी से काम करना पड़ेगा। क्या काम करना पड़ेगा, तो तुम्हें करना पड़ेगा कि खाना खाने के बाद रात में सोने से पहले ब्रश जरूर करना है। तो ये बेटा कुछ ऐसी बेसिक चीजें हैं जो आपको जरूर करनी है, और अगर आप ये करेंगे तभी आप क्या रहेंगे, तभी आप स्वस्थ रहेंगे। तो अगर आपको स्वस्थ रहना है तो रात को सोने से पहले ब्रश जरूर करना है, ठीक है। खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद आपको हाथ जरूर धुलना है, ठीक है ना। क्लीन योर वॉश. और आजकल ये जो चलता है क्या मास्क बोलते हैं, जब भी घर से बाहर निकले तो मास्क लगा के जरूर निकलें। क्यों? क्योंकि घर के बाहर बहुत ज्यादा धूल भी है, डस्ट। तो ये जो बहुत ज्यादा धूल है ना, ट्रैफिक में जाओ तो कितनी धूल रहती है, तो ये जो इतनी धूल है, ये धूल कहां जा रही है, तुम्हारे नाक के अंदर जा रही है, तुम्हारे फेफड़ों को नुकसान पहुंचाएगी। जब भी घर के बाहर निकलो तो मास्क जरूर लगा के निकलो। अब उसके और भी फायदे हैं, जैसे कोरोना वायरस में ये चल गया मास्क, तो लोग लगाने लगे कि नहीं भैया मास्क लगा लो तो सामने वाले व्यक्ति का जो वायरस है वो हमारे अंदर नहीं आएगा, है। तो अब वायरस तो नहीं आएगा, लेकिन अब मान लो आप बाहर गए हो टहलने, या मान लो आप बाहर काम से गए हो, अब बाहर मार्केट में आप जा रहे हो, बाजार में, तो बाजार में कितनी धूल होती है, देखा है आपने कितनी धूल होती है, गाड़ियां चल रही होती हैं, कितना धुआं निकल रहा होता है, ये सब क्या है, ये पोल्यूशन है। और ये पोल्यूशन तुमको नुकसान पहुंचाएगा। कैसे? जब ये तुम्हारे अंदर जाएगा। और तुम्हारे अंदर कैसे जाएगा? नाक के माध्यम से, मुंह के माध्यम से, तो और तो कोई तरीका है नहीं। या तो नाक के माध्यम से अंदर जाएगा जब तुम सांस ले रहे हो, या फिर मुंह से अंदर जाएगा। और अगर तुमने लगा लिया भाई साहब मास्क, टेन टेन, और तुमने अगर लगा लिया मास्क, तो वो फिर जो है धूल, वो पोल्यूशन तुम्हारे अंदर नहीं जाएगा, और तुम क्या रहोगे, स्वस्थ। और स्वस्थ रहने से क्या रहोगे, मस्त, ठीक।
फल और सब्जियों का इस्तेमाल करने से पहले जरूर धुलें, पानी को हमेशा ढक के रखें, ठीक है ना, कभी भी पानी को खुला नहीं रखें। ऐसा पानी क्या होता है, संक्रमित पानी होता है जिसमें छोटे छोटे सूक्ष्म जीव होते हैं जो आपको अक्सर क्या करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं। तो ये तीन काम तो है ना, और जैसे मैंने बताया कि सोने के पहले ब्रश करना है, ये कुछ बेसिक चीजें हैं जो आपको फॉलो करनी ही करनी है, ठीक है ना। चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं। आज हम लोगों को यही सब पढ़ना है जो हम लोग पढ़ रहे हैं, यही सुनना है आपको, यही आपके जीवन में भी आगे काम आएगा। आपको हेल्दी रहना है तो यही काम आएगा जो मैं आपको बता रहा हूं। आगे कुछ छोटी छोटी चीजें हैं वो भी आपको दिखाऊंगा, वो भी आपके लिए एग्जाम। देखो मैंने आपको पहले बताया, एग्जाम के पर्सपेक्टिव से तो हर एक चीज महत्वपूर्ण है, और तुम ये ना सोचना कि मैं ये जो तुमको बता रहा हूं ये एग्जाम में नहीं पूछेगा, पूछेगा। अभी मैं आपको आगे चल के क्वेश्चन दिखाऊंगा और ऐसी ही चीजें पूछी जाएंगी कि आप अपने आप को स्वस्थ कैसे रख सकते हैं। कोई दो कारण बताओ, आप क्या बताओगे कि खाना खाने से पहले, खाना खाने के बाद हाथ जरूर धुलें, ठीक है ना, यही बताओ। दूसरा कारण, पानी को हमेशा ढक के रखें, है ना, फल और सब्जियों को इस्तेमाल करने से पहले धुलें। तो यही सारी चीजें आपको लिखनी है जो आपके जीवन से रिलेटेड है। ये पूरा का पूरा जो चैप्टर है हम बीमार क्यों होते हैं, ये पूरा आपके जीवन से रिलेटेड है। और उम्मीद करता हूं कि अगर आप इसको बहुत अच्छे से सुनेंगे, सिर्फ और सिर्फ सुनना है, अगर अच्छे से सुनेंगे आपके जीवन में भी परिवर्तन आएगा, आपके बीमार होने की जो चांसेस हैं, प्रोबेबिलिटी है, वो भी कम हो जाएगी, ठीक है ना, और आप स्वस्थ भी ज्यादा रहेंगे, अभी भी रहते हैं, आगे भी रहेंगे, और आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से तो महत्वपूर्ण है ही। तो चलिए एक और टॉपिक हम लोग आज डिस्कस करेंगे कि ये व्यक्तिगत और सामुदायिक समस्याएं क्या होती हैं, है ना। व्यक्तिगत मतलब पर्सनल, मतलब सिर्फ हमको लेकर के, सामुदायिक मतलब पूरे समाज को लेकर के, पूरे वातावरण को लेकर के। हम जिस समाज में रहते हैं तो वो वहां पर जो समस्याएं होंगी उसको क्या बोलेंगे, सामुदायिक समस्याएं बोलेंगे। जो व्यक्तिगत है, जो सिर्फ मेरे को लेकर के है, जो मेरे से रिलेटेड है, वो क्या होगी, व्यक्तिगत समस्याएं हो जाएंगी। उसके बारे में भी आज हम लोग समझेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं, ठीक है। हालांकि इतनी देर से शुरुआत ही चल रही है, लेकिन फिर भी आगे देखते हैं कि हम लोगों को क्या देखना है। सबसे पहले स्वास्थ्य और इसका बिगड़ना। अब देखो आपको यहां पर चित्र में बेटा क्या दिखाई दे रहा है, देखो ये लिखा है हेल्थ, ठीक है। हेल्थ का मतलब क्या है, स्वास्थ्य। आपको कैसा रहना है, मस्त रहना है। और स्वस्थ और मस्त रहने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहां पर कुछ सारी चीजें दी गई हैं, जैसे कि क्या है, ये देखो यहां पर घड़ी बनी हुई है। इस घड़ी का क्या मतलब है, इस घड़ी का मतलब ये है कि भैया सुबह जल्दी उठें। इस घड़ी का क्या मतलब है, इसका मतलब है सुबह सुबह जल्दी उठो, ठीक है। अब कौन कौन से बच्चे सुबह जल्दी उठते हैं बताएंगे?
ठीक है ना। तो सुबह जल्दी उठना चाहिए, ठीक है, अपने काम को समय से करना चाहिए। घड़ी का मतलब क्या है, अपने काम को समय से करो, ठीक है ना, कोई भी लेट नहीं, है ना। पंचुअल ऑफ टाइम, इंसान को क्या होना चाहिए, अपने समय का है पंचुअल होना चाहिए, ठीक है, समय का पाबंद होना चाहिए। अगर आपका स्कूल 8 बजे का है तो आपको वहां पे 10 मिनट पहले पहुंचना है। अगर आप कहीं कोचिंग जा रहे हो या किसी के फंक्शन में जा रहे हो, कहीं भी जा रहे हो, अगर वहां पे टाइम आपको दिया गया है कि आपको शाम को 6 बजे पहुंचना है तो 10 मिनट पहले पहुंचे, ठीक है ना। तो यहां पर घड़ी आपको यही बताती है कि आपको सुबह सुबह जल्दी उठना है, ठीक है ना। जल्दी उठने से क्या होता है, जल्दी उठने से हमारे आसपास का जो वातावरण होता है वो वातावरण कैसा रहता है, वो वातावरण स्वस्थ रहता है। क्यों? क्योंकि उस समय वातावरण में ऑक्सीजन की मात्रा जो है वो ज्यादा होती है, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कम होती है। क्यों? हर आदमी रात में सो रहा है, जब रात में सो रहा है तो बाहर ना गाड़ियां चल रही हैं तो वहां वो भी पॉल्यूशन नहीं है, और लोगों की संख्या भी रात में नहीं होती है या बहुत कम होती है। तो वातावरण में पॉल्यूशन क्या होता है, अपने आप कम हो जाता है। और जब आप 12 बजे रात में सोने के बाद सुबह 6 बजे उठते हो तो इस 6 घंटे में वातावरण का जो पॉल्यूशन है वो खत्म हो जाता है और वातावरण एकदम स्वस्थ रहता है। उस समय आप उठो, बाहर टहलने जाओ, ज्यादा नहीं लेकिन 10 मिनट 15 मिनट तो आपको टहलना ही चाहिए और 5 मिनट दौड़ना भी चाहिए, है ना। तो टहलना जिस तरह से स्वास्थ्य के लिए जरूरी है उसी तरीके से आप लोगों के लिए दौड़ना भी जरूरी है। तो अगर आप मेरी सलाह माने तो आप चाहे पिंकी हो या आप चाहे कल्लू हो, मतलब चाहे लड़का हो या लड़की, 10 मिनट नहीं तो 5 मिनट दौड़ना जरूर है आपको। उस दौड़ने से क्या होता है ना, तुम्हारे शरीर की जितनी भी जो है अंदर हमारी जितनी भी चीजें हैं ना वो सब एकदम एक्टिव हो जाती हैं, है ना। चाहे तुम्हारा लंग्स हो, देखो जब तुम दौड़ोगे, है ना, अब तुम दौड़ोगे से और दौड़ोगे तो सांस जल्दी जल्दी लोगे, है ना, और जो सांस जल्दी जल्दी लोगे तो जो है जल्दी से ऑक्सीजन आएगी, जल्दी से जो है कार्बन डाइऑक्साइड बाहर जाएगी, तुम्हारा जो दिल है वो धड़ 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 धड़ाधड़ करके धड़केगा, है ना, मतलब उसकी जो धड़कन है वो तेज हो जाएगी, है ना, तुम्हारे लंग्स की कैपेसिटी तेज हो जाएगी, है ना, तुम्हारे हाथ पैर क्या करेंगे, मूवमेंट करेंगे। तो कम से कम 5 मिनट, और बहुत तेज नहीं दौड़ना है, आराम से करो, है ना, जिसको बोलते हैं क्या, जिसको बोलते हैं जॉगिंग करना। जॉगिंग मतलब आराम आराम से दौड़ना, है ना, आराम आराम से क्या करना, जंप करना। तो अगर आपको स्वस्थ रहना है तो आपको क्या करना है बेटा, डेली 5 कम से कम, मतलब ज्यादा से ज्यादा तो आपके ऊपर डिपेंड करता है जो भी आपकी कैपेसिटी है, ठीक है, लेकिन कम से कम आपको क्या करना है, 5 मिनट जॉगिंग करनी है और 15 मिनट टहलना है, बस। मतलब 24 घंटे में से आपको आधे घंटे क्या करना है, अपने लिए देना है। 5-10 मिनट एक्सरसाइज कर लिए, है ना, तो हो गया। कभी भी जीवन में कभी भी तुम बीमार नहीं पड़ोगे, गारंटी है इस बात की भाई साहब, समझे ना।
तो सुबह जल्दी उठो, बाहर टहलने जाओ, 10-15 मिनट टहलो, टहल के फिर आ जाओ। देखना आज आप अगर ये लेक्चर सुन रहे हो तो आप कल सुबह साढ़े पांच बजे छह बजे आप टहलने जाना और टहल करके आना, और फिर आप खुद ही देखना आपको कैसा एक एनर्जेटिक फील होगा। तुमको फील होगा कि तुम्हारे अंदर एक अपने आप से एक पॉजिटिव वाइब्स आ रही है, एक एनर्जी क्रिएट हो रही है। तुम सारा काम फटाफट करने लगोगे, जल्दी जाओगे, ब्रश करोगे, नहाओगे, आराम से फटाफट रेडी हो जाओगे, स्कूल भी जाओगे, वहां एकदम एक्टिव होके बैठोगे बढ़िया से, कोई भी गेम होगा वहां तुम पार्टिसिपेट करोगे, है ना। तुम खुद फील करोगे कि अगर तुम सुबह पंद्रह मिनट बाहर टहल लेते हो, पांच मिनट तुम जॉगिंग कर लेते हो, है ना, हल्के हल्के दौड़ लेते हो, तो तुम्हारा जो पूरा दिन है ना वो एनर्जेटिक रहेगा। और रात में तुमको बढ़िया सी मस्त एकदम नींद आएगी, और रात में नींद आएगी बढ़िया सी एकदम, तो सुबह आराम से उठोगे छह बजे, फिर टहलने जाओ, दस पंद्रह मिनट टहलो, फिर घर आ जाओ और आराम से पूरा दिन एकदम मस्त करो, है ना। तो सुबह जल्दी उठने का और टहलने का, क्यों? क्योंकि आपको क्या रहना है, हेल्दी रहना है, क्योंकि आप स्वस्थ रहेंगे तभी मस्त रहेंगे, ठीक है। तो ये चीज है। अब ये देखो क्या दिखा रही है, दिल की धड़कन है। तो ये दिल की धड़कन कैसे सही रहेगी? अब जो है ये अगर पॉइंट समझे यहां पर, तो हमने आपको क्या बताया कि अभी जैसे हम आपको पढ़ा रहे हैं तो मेरे जो दिल की धड़कन है वो क्या है, नॉर्मल है, जो भी है उसका अपना सर्कुलेशन प्रोसेस है, वो अपना नॉर्मल धड़क रहा है, ठीक है ना, लब डब लब डब करके होता है, ऐसी आवाज आती है, ठीक। लेकिन अब जब आप बाहर जाओगे, अभी अगर आप दौड़ने लगो, ठीक है ना, या आपको कोई कुत्ता पीछे से दौड़ा ले तो तुम भागोगे, और भागोगे तो तुम क्या, तुम कैसे जल्दी जल्दी सांस लोगे ना, तो तुम देखोगे तुम्हारी जो है धड़कन है वो बढ़ जाएगी, जो हार्ट रेट है वो क्या होगा, बढ़ जाएगा। तुम्हारी बॉडी का जो सर्कुलेशन है, जो ब्लड का फ्लो है तुम्हारे शरीर के अंदर, वो क्या हो जाएगा, वो बढ़ जाएगा, है ना। तो अब ये जब ऐसे होगा ना, तो ये क्या होगा, ये, ये तुम्हारे शरीर को एनर्जी प्रोवाइड करेगा। तुमको लगता है कि तुम थक गए, लेकिन एग्जैक्टली तुम थकते नहीं हो, तुम अपने आप को क्या कर रहे हो, अपने आप को फिजिकली फिट कर रहे हो। जैसे कि आप अगर पढ़ाई को ले, अगर आप पढ़ने बैठेंगे तो आप आधे घंटे पढ़ेंगे, आपको लगेगा आप थक गए, है ना। लेकिन अगर आप डेली लगातार पढ़ोगे तो क्या हो जाएगी, हैबिट हो जाएगी। जब आप कल सुबह टहलने जाएंगे, या अगर आप जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं जाते हैं कल आप टहलने जाएंगे, दौड़ने जाएंगे, जब आप दौड़ोगे आप देखना आप एक दो मिनट से ज्यादा दौड़ ही नहीं पाओगे। क्यों? थक जाओगे। क्यों? आदत ही नहीं है। लेकिन जहां धीरे धीरे आपने दस पंद्रह दिन एक मिनट, दो मिनट, तीन मिनट दौड़ा, तो पंद्रह दिन के बाद एग्जैक्ट जो है कैलेंडर सामने टांग लेना और देखना कि अगर तुम कल दौड़ने जाओगे तो कल से फिर पंद्रह दिन बाद तुम्हारे दौड़ने की जो कैपेसिटी है वो बढ़ जाएगी।
जो स्पीड है वो बढ़ जाएगी, तुम अपने आप को ज्यादा हेल्दी फील करोगे, तुम अपने आप को ज्यादा स्वस्थ, ज्यादा एनर्जेटिक फील करोगे। क्यों? उसका यही सब रीजन है। तुम्हारा दिल एकदम मस्त रहना चाहिए, किसी के लिए जरूर धड़कना चाहिए, ठीक है। और ये देखो क्या, ये भाई साहब डंबल उठा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, डंबल उठा रहे हैं, इनको जिम जाना है, समझे ना। तो जिम जाना भी क्या है, अब जो लोग बाहर नहीं टहलने जाते हैं, जो एक्सरसाइज नहीं करते हैं, तो वो क्या करते हैं, वो जिम ज्वाइन कर लेते हैं, है ना। उन लोगों ने जिम ज्वाइन कर ली, वहां पर भाई साहब डंबल संबल उठा रहे हैं, है ना, बढ़िया चेस्ट की एक्सरसाइज कर रहे हैं, बढ़िया शोल्डर कर रहे हैं, है ना, सारी चीजें कर रहे हैं। वो किस लिए कर रहे हैं? आफ्टर ऑल ये हो क्यों रहा है? अपने आप को फिट करने के लिए। तो आपको ये सारी चीजें करनी है। ये आपको यहां पर एप्पल भी खाना है, आपको सेब भी खाना है, है ना। ये क्यों कटा हुआ एप्पल बना हुआ है यहां पर, कि आपको बढ़िया हेल्दी फ्रूट्स खाने हैं, ऐसा भोजन करना है जिसमें क्या हो, पोषण हो, ठीक है ना, चाहे कोई भी फ्रूट हो। अब फ्रूट खाओगे तो उससे क्या है, वो एक आपको पॉजिटिव वाइब्स देते हैं, ठीक है, वो आपको एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। तो ये सारी चीजें हैं। तो आपको ये सारे काम करने हैं जिससे आप क्या रह, रह सकें, आपका स्वास्थ्य अच्छा रहे और ये क्या हो, ये बिगड़े नहीं, है ना। इसको बिगड़ने से क्या करना है, बचाना है, ठीक है। तो मानव समुदाय में स्वास्थ्य एवं रोग क्या है बेटा, एक बहुत बड़ी जटिल समस्या है, है ना, कि हम हेल्दी नहीं है। और आजकल तो बेटा ज्यादा समस्या है, ये जो लोग मोबाइल में जो गेम खेलने लगे हैं ना, है ना, आप, आप मानो या ना मानो, लेकिन ये मोबाइल में गेम खेलने से आपके जो दिमाग की कैपेसिटी है वो भी कम हो रही है, आपके शरीर की जो फिजिकल एक्टिविटी है वो भी कम हो रही है। मैं ये नहीं कहता कि आप गेम नहीं खेलो, खेलो, लेकिन कितनी देर तक, बस एक एंटरटेनमेंट के लिए 10 मिनट 15 मिनट, बहुत हद से ज्यादा तो आधे घंटे, इससे ज्यादा बिल्कुल नहीं। आजकल क्या होता है कि हम लोग फोन में ज्यादा बिजी हैं और फोन में ज्यादा बिजी होने की वजह से अपनी जो फिजिकल एक्सरसाइज है जो हमारे शरीर के लिए जरूरी है वो हम करते नहीं हैं, है ना। चाहे हम हो, चाहे हम अपनी बात करें, तो अगर डेली लाइफ में आप क्या कर रहे हो, आप कुछ फिजिकल एक्टिविटी कर रहे हो, आप जिम जा रहे हो, नहीं जिम जा रहे हो तो आप सुबह सुबह या फिर शाम को जैसा आपके पास टाइम है आप दौड़ने जा रहे हो, आप एक्सरसाइज कर रहे हो, तो अगर ये सब करोगे तो आप क्या रहोगे, एकदम स्वस्थ रहोगे। लेकिन आजकल ये सब बहुत कम हो गया है, तो इसकी वजह से स्वास्थ्य और रोग, इसकी वजह से स्वास्थ्य और रोग क्या हो गया है, ये एक जटिल समस्या के रूप में आ गया है, जिसके लिए एक दूसरे से संबंधित अनेक कारक उत्तरदायी हैं। सिर्फ एक ही कारण नहीं है, बहुत सारे कारण उत्तरदायी हैं। जैसे कि आजकल फोन में ज्यादा बिजी हो जाना, है ना, काम का ज्यादा वर्कलोड होना। अब काम ऐसा नहीं है पहले काम का ज्यादा वर्कलोड नहीं था, ऐसा लगता है कि हम अगर पढ़ाई कर रहे हैं तो बहुत ज्यादा वर्कलोड है मेरे ऊपर। पहले भी पढ़ाई करते थे लोग, आज भी पढ़ाई कर रहे हैं, पहले भी कंपटीशन था, आज भी कंपटीशन है, कुछ भी नया नहीं है। लेकिन बस हमने एक अपने माइंड को ऐसा सेट कर लिया है कि यार बहुत ज्यादा प्रेशर है, बहुत ज्यादा पढ़ाई है, बहुत ज्यादा कंपटीशन है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है।
कंपटीशन सिर्फ अपने आप से होता है। आज अगर आपने दो घंटे पढ़ा है तो कल आपको ढाई घंटे पढ़ना है, यह कंपटीशन आपका खुद से है। अब हमको पढ़ना है नहीं, हम पढ़ना नहीं चाहते हैं, हम टहलना नहीं चाहते हैं, हम एक्सरसाइज नहीं करना चाहते हैं, हम चीज़ों को याद नहीं करना चाहते हैं, हम क्लास नहीं लेना चाहते हैं। जब ये सब नहीं करोगे तो फिर कहां से कंपटीशन क्वालिफाई कर पाओगे, कहां से अपने आप को हेल्दी रखोगे। तो अगर कंपटीशन में उतरना है, अगर किसी लक्ष्य को की प्राप्ति करनी है तो उसके लिए मेहनत भी तो करनी पड़ेगी ना। हम मेहनत नहीं करना चाहते हैं, हम मेहनत नहीं करना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि हम सुखी रहें। ऐसा पॉसिबल है? ऐसा नहीं पॉसिबल है। लेकिन आजकल ऐसा सोचना, ऐसा सोच बन गई है कि हम मेहनत ना करें और हम क्या हो जाएं, सक्सेस हो जाएं। तो ये बेटा पॉसिबल नहीं है। अगर आपको स्वस्थ रहना है तो उसके लिए आपको सुबह टहलना पड़ेगा या शाम को टहलो, जैसा आपके पास टाइम है आपको टहलना पड़ेगा, आपको जो है दौड़ना पड़ेगा, रनिंग करनी पड़ेगी। ये सब नहीं कर सकते हैं तो आपको जिम ज्वाइन करना पड़ेगा। मतलब आपको कुछ ना कुछ फिजिकल एक्टिविटी करनी पड़ेगी। क्या बोलते हैं उसको? शारीरिक क्रियाएं, ठीक है ना। तो ये शारीरिक क्रियाएं, ये फिजिकल एक्टिविटी, ये फिजिकल एक्टिविटी आपको करनी पड़ेगी। अगर आप फिजिकल एक्टिविटी करेंगे तभी आप क्या रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे, ठीक है। स्वास्थ्य और रोग, स्वास्थ्य और रोग का अर्थ स्वयं में क्या है, बहुत जटिल है, क्योंकि यह समझ में नहीं आता है कि आखिर स्वास्थ्य है क्या, है ना। बीमारियों के क्या कारण हैं, बीमारियों के क्या कारण है और इसकी देखभाल कैसे होगी, ये एक अपने आप में क्या है, प्रश्न चिन्ह है। ये एक अपने आप में सोचने का विषय है कि किस तरीके से हम बीमारी को क्या कर सकते हैं, रोक सकते हैं, उसके क्या कारण हैं और उसको रोकने के क्या क्या उपाय हैं। ये अभी भी अपने आप में एक प्रश्न चिन्ह बन के रह गया है। क्यों? क्योंकि हम फिजिकल एक्सरसाइज नहीं करना चाहते हैं, फिजिकल एक्टिविटी नहीं करना चाहते हैं, हम अपने आसपास के लोगों से मिलना जुलना नहीं चाहते हैं। हमने अपने आप को घर में कैद कर लिया है और बस फोन में, चाहे व्हाट्सअप हो, चाहे फेसबुक हो या इंस्टाग्राम हो, इसमें हम लोग अपने फ्रेंड्स बढ़ा रहे हैं, ना कि हम लोग अपने आसपास के फ्रेंड्स बढ़ा रहे हैं। एक समय था, आज से लगभग अगर मैं याद करूं अपने आप को तो बहुत पहले, जैसे ही मैं स्कूल से आता था, थोड़ी देर फ्रेश होने के बाद मैं शाम को बाहर खेलने चला जाता था, है ना। अपने दोस्तों से मिलते थे, खेलते थे, मैच खेलते थे और ये बहुत सारे गेम हैं जो खेला करते थे, जिसको हम लोग आउटडोर गेम्स कहते हैं, मतलब बाहर खेले जाने वाले गेम। बहुत सारे दोस्त हुआ करते थे। लेकिन आज के समय में ऐसा नहीं है। आज के समय में आदमी के दोस्त तो हैं, लेकिन किसमें हैं? फेसबुक में हैं, इंस्टाग्राम में हैं, और वैसे कोई दोस्त नहीं है। अगर देखा जाए कि मैं बाहर जाऊं और जाकर के पांच छह लोगों से मिल लूं तो मुझको लग सोचना पड़ेगा मैं अपने किस दोस्त से बात करूं। तो अपने फ्रेंड्स कैसे बनाने हैं?
जो है सामाजिक फ्रेंड्स बनाने हैं, ऐसे फ्रेंड्स बनाओ जिनसे आप मिल सको, है ना, आप सामने आपस में वार्तालाप कर सको, है ना, उनसे आप अपनी बातें करो, शेयर करो, उनके साथ खेलो कूदो, ये सारी चीजें करो। ऐसी एक्टिविटी अगर हम लोग अगर करेंगे तो वो कहीं ना कहीं हमारे माइंड को स्वस्थ रखेगा, है ना, हमारी सोच बढ़ाएगा, है ना, हमारी फिजिकल एक्टिविटीज को भी क्या करेगा, एक्टिव करेगा। तो हमको ये सारी चीजें करने की जरूरत है। अब स्वास्थ्य का क्या महत्व है, तो देखो जिसकी मैं अभी तक बात कर रहा था, किसकी, फिजिकल एक्सरसाइज की। आपको क्या करना है, शारीरिक व्यायाम करना है ना। अब आप शारीरिक व्यायाम पार्क में भी कर सकते हो, जरूरी थोड़े कि तुमको जिम ही जाना है, ऐसी कोई जरूरत नहीं कि तुम जिम जा करके ही एक्सरसाइज करो। आप आराम से बाहर एक्सरसाइज कर सकते हैं, आप आराम से खेल कूद सकते हैं अपने कई दोस्तों के साथ, है ना, दोस्तों के साथ खेल रहे हैं या अपना ऐसे ही दौड़ रहे हैं, अपना रनिंग कर रहे हैं, फिजिकल एक्सरसाइज कर रहे हैं। तो ये सारी चीजें जरूरी है, किस लिए बेटा, स्वास्थ्य के महत्व के लिए। किसके लिए जरूरी है? स्वास्थ्य के महत्व के लिए ये सारी की सारी चीजें क्या हैं, जरूरी हैं। स्वास्थ्य एक वह अवस्था है। अब स्वास्थ्य का मतलब ये नहीं होता बेटा, स्वास्थ्य का मतलब ये नहीं कि आपको कोई बीमारी नहीं है। स्वास्थ्य का मतलब ये है कि आप फिजिकली तो फिट रहें, लेकिन फिजिकली के साथ साथ आपको मानसिक और सामाजिक रूप से भी क्या रहना है, फिट रहना है। अब अगर आप एक्सरसाइज नहीं करोगे, आप घर में बैठे रहोगे, तो आपका जो मानसिक हेल्थ है, जो इसको मेंटल हेल्थ कहते हैं, है ना, तो ये जो मानसिक स्वास्थ्य है ना, ये क्या कहीं ना कहीं क्या हो जाएगा, ये कहीं ना कहीं कमजोर हो जाएगा। अगर आप बाहर खेलेंगे नहीं, अपने दोस्तों से नहीं मिलेंगे, तो फिर वहां पर जो मानसिक अवस्था हो जाती है, मेंटल एक्टिविटी जो होती है, वो धीरे धीरे कम होने लगती है। तो स्वास्थ्य का मतलब ये नहीं है कि बस कि आप खाली बीमार अगर हो गए तो इसका मतलब आपका स्वास्थ्य गड़बड़ है, ऐसा नहीं होता है, है ना। हमारी फिजिकल एक्टिविटी के साथ साथ हमारी मानसिक संतुलन भी, है ना, बहुत जरूरी है। मानसिक हेल्थ, मेंटल हेल्थ भी क्या है, बहुत ज्यादा जरूरी है। तो स्वास्थ्य वह अवस्था है जिसके अंतर्गत शारीरिक, जिसके अंतर्गत शारीरिक, मानसिक तथा सामाजिक, है ना, तीनों चीजें ले लेते हैं। शारीरिक तो जरूरी है ही, फिजिकल एक्टिविटी तो जरूरी है ही, इसके साथ साथ मानसिक और सामाजिक कार्य समुचित क्षमता के द्वारा उचित प्रकार से किया जा सके, ये भी जरूरी होता है। आपकी मेंटल हेल्थ भी फिट होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए, आप मानसिक रूप से स्वस्थ होने चाहिए, है ना। हमें एक कहावत कही गई है, हमेशा अच्छा खाओ और अच्छा सोचो और अच्छा पढ़ो, ये काम हमेशा तीनों अच्छे करने चाहिए, है ना। भले ही आपके पास खाने के लिए जो भी है, लेकिन उसको अच्छा खाओ। अच्छे खाने का मतलब है कि आप हाथ साथ धुल करके, बढ़िया फ्रेश होकर के जो भी खाना इस्तेमाल कर रहे हो, जो भी फ्रूट्स इस्तेमाल कर रहे हो, उसको धुलो, है ना, ये अच्छे खाने का मतलब है। अच्छा सोचो, हमेशा विचार हमेशा पॉजिटिव होने चाहिए, हमेशा अपने आप को बढ़ाने के लिए सोचो, ना कि दूसरे को नीचे गिराने के लिए। दूसरे के नंबर ज्यादा आ रहे हैं, उसके नंबर कैसे कम आए, ये नहीं सोचना है। मेरे नंबर कैसे ज्यादा बढ़ेंगे, वो मेरे से ज्यादा तेज दौड़ता है तो मैं उसको गिरा दूं, ये नहीं सोचना है। मैं अपनी स्पीड को कैसे आगे बढ़ा सकता हूं। तो हमेशा अपनी प्रगति के बारे में सोचना चाहिए। जब इस तरह से आप सोचोगे, अपनी प्रगति के बारे में सोचोगे, अपने परिवार के बारे में सोचोगे, अपने दोस्तों के बारे में सोचोगे, तो आप भी अपने आप क्या होगे, आगे बढ़ोगे, है ना। तो हमेशा पॉजिटिव सोच रखनी है। इसको बोलते हैं सामाजिक, सामाजिक जो है ये है सोशल हेल्थ है, इसको सोशल हेल्थ कहते हैं, है ना। किसी को नीचे गिरा करके आगे नहीं बढ़ना है, सामने वाले को उठा करके तुमको आगे बढ़ना है। अगर कोई तुमसे ज्यादा होशियार है तो तुमको उसके साथ बैठना है, उससे बातें करनी है, उससे वो चीजें सीखनी है जो तुम नहीं कर पा रहे हो। सीखने में कोई बुराई नहीं है। आदमी किसी बड़े से भी सीखता है, आदमी अपने छोटों से भी सीखता है। ऐसा नहीं छोटों को ज्ञान नहीं होता है या बड़ों को ज्ञान नहीं होता है, तो सीख तो आप किसी से भी सकते हैं। तो सीखने में कोई बुराई नहीं है, चाहे वो बड़ा हो या फिर वो छोटा हो, कोई बुराई नहीं है। तो आप उससे सीखो कि यार तुम ऐसा क्या करते हो, हमको ही बताओ, मेरे भी मार्क्स ज्यादा आ जाए, है ना। पढ़ाई करो, मेहनत करो, जो टीचर समझा रहा है उसको समझो, उस पर वर्क करो, रिवाइज करो, तो तुम्हारे भी नंबर क्या होंगे, अपने आप ज्यादा आने लगेंगे, ठीक है। सभी, सभी जीवों का जो स्वास्थ्य है वो उसके आस पड़ोस, उसके पास पड़ोस अथवा उसके आसपास के आसपास के पर्यावरण पर आधारित होता है। आपके आसपास का वातावरण कैसा है, आपके आसपास के लोग कैसे हैं। अगर आप अच्छे होंगे तो आपके आसपास के लोग भी अच्छे होंगे, ठीक है ना। कहते नहीं कर भला तो हो भला। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि कोई आपके लिए अगर बुरा करेगा तो आपका बुरा ही होगा, ठीक है ना। अगर आप किसी के लिए अच्छा सोचते हो तो आपका अच्छा जरूर होगा, कोई भी आपका बुरा नहीं कर सकता है, है ना। क्योंकि ये नेचर है, ये नेचर है, ये प्रकृति का नियम है कि अगर आप कभी किसी के लिए बुरा नहीं करेंगे तो कोई दूसरा आपके लिए चाहे कितना भी क्यों ना सोचे, लेकिन आपका बुरा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये नेचर का रूल है, ये प्रकृति का नियम है। क्योंकि तुमने कभी किसी के साथ गलत किया ही नहीं, तुमने कभी किसी को धोखा दिया ही नहीं, कभी तुमने किसी को गिराया ही नहीं, तुमने हमेशा क्या किया, एक सामाजिक कार्य किया, तुमने हमेशा लोगों के बढ़ने के लिए सोचा, तुमने ये सोचा कि हमारा समाज कैसे आगे बढ़ेगा, तुमने ये सोचा कि जो हमसे पढ़ने में कमजोर है उसको हम आगे कैसे बढ़ा सकते हैं, तुमने ये सोचा कि जो इसके मन में गलत विचार चल रहे हैं उसको हम कैसे दूर कर सकते हैं, जिसको गलतफहमी कहते हैं, है ना, इसकी गलतफहमी को कैसे दूर किया जा सकता है। आजकल जो रिश्ते खराब होते हैं वो गलतफहमी की वजह से होते हैं, चाहे दो दोस्त हों आपस में, हम है मेरा फ्रेंड है, है ना, अब आपस में क्या हो गई, गलतफहमी हो गई, ना हमने उससे बोला ना उससे हम, ना उसने हमसे बोला, तो कुछ नहीं, सिर्फ एक गलतफहमी की वजह से, मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से रिश्ते खराब हो गए। ये क्या है? ये मानसिक स्वास्थ्य है, इसको बोलते हैं मेंटल हेल्थ। अब हमारे किसी दोस्त से लड़ाई हो जाएगी तो उसका असर कहां पड़ेगा? मेरे दिमाग पे पड़ेगा। हमारा सामाजिक जो है व्यवहार तो खराब होगा ही, लेकिन हमारा मानसिक जो है स्वास्थ्य है वो भी खराब होगा, टेंशन में आ जाएंगे, टेंशन में बने रहेंगे। तो इसलिए स्वास्थ्य का मतलब क्या है? शारीरिक, मानसिक और सामाजिक तीनों ही चीजें होती हैं। और ये डिपेंड करता है कहां से? हमारे आसपास के पर्यावरण से, हमारे आस पड़ोस के लोगों से, हमारे जो घर के बगल में रह रहा है, जो हमारे मोहल्ले में रह रहा है, इनसे क्या करता है, इनसे फर्क पड़ता है।
पर्यावरण में भौतिक कारक भी आते हैं। मानव समाज में रहता है। हम लोग कहाँ रहते हैं बेटा? हम लोग समाज में रहते हैं। वी आर सोशल पर्सन, हम लोग समाज में रह रहे हैं, हमारे आसपास बहुत सारे लोग हैं। अतः जो हमारा सामाजिक पर्यावरण है, क्या है, जो हमारा सामाजिक पर्यावरण है वो हमारे व्यक्तिगत स्वास्थ्य के लिए अधिक महत्वपूर्ण है। क्या है? हमारे व्यक्तिगत स्वास्थ्य के लिए अधिक महत्वपूर्ण है। तो अधिक महत्वपूर्ण क्या है? अधिक महत्वपूर्ण क्या है बेटा? हमारा सामाजिक पर्यावरण। हम जिस समाज में रह रहे हैं, हमारे जो आस पड़ोस के लोग हैं, जो हमारे पड़ोसी हैं, जो मेरे फ्रेंड हैं, जो मेरे स्कूल के दोस्त हैं, मेरे कोचिंग के दोस्त हैं, ये जो सर्किल है हमारा, जिसको हम लोग फ्रेंड सर्किल बोलते हैं, ये हमारा फ्रेंड सर्किल कैसा है ये डिपेंड करता है आपके स्वास्थ्य पे, ठीक है ना। अगर आपका फ्रेंड सर्किल अच्छा होगा आप हमेशा खुश रहेंगे, आपको कभी कोई मेंटल हेल्थ की प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्यों? आपको कोई टेंशन आई, आपने अपनी चीज को क्या किया, दोस्तों के साथ शेयर कर दिया, तो उससे आपको कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। हम गांवों, कस्बों और शहरों में रहते हैं, है ना। बहुत से बच्चे हमारे गांव में रहते हैं, कुछ लोग कस्बों में रहते हैं और बहुत से बच्चे हमारे शहर में रहते हैं। तो क्या ऐसे स्थानों में जो भौतिक पर्यावरण है, ऐसे स्थानों का जो भौतिक पर्यावरण है, उस भौतिक पर्यावरण का निर्धारण किसके द्वारा होता है? सामाजिक पर्यावरण के द्वारा होता है। मतलब भौतिक पर्यावरण ये हो गया एनवायरमेंट, तो भौतिक पर्यावरण का जो निर्धारण है वो किसके माध्यम से होता है? सामाजिक पर्यावरण के माध्यम से होता है। हमारे आसपास के जो लोग रहते हैं, हम जिस समाज में रहते हैं, उस समाज में हमारा उठना बैठना कैसा है, हमारे दोस्त कैसे हैं, मेरा खुद का व्यवहार कैसा है किसी के प्रति, ये सारी चीजें क्या होती है, निर्भर करती हैं, ठीक है। अब व्यक्तिगत और सामुदायिक समस्याएं क्या हैं? तो अब व्यक्तिगत का मतलब हो गया पर्सनल और सामुदायिक का मतलब हो गया पूरे समाज को लेकर के। तो सोचो, है ना, एक विचार करो कि अगर आपके आसपास क्या है कि कूड़ा करकट उठाने वाली जो एजेंसी है, जो आजकल हम लोगों ने देखा है घरों में आते हैं, कूड़ा ले जाते हैं, है ना, तो ये जो कूड़ा करकट उठाने वाली जो एजेंसियां हैं ये कचड़े का निपटान ना करें। अगर ये लोग कूड़ा लेने नहीं आएंगे तो क्या होगा? तो फिर कुछ इस तरह की अवस्था होगी कि आपके मोहल्ले में, आपके एरिया में क्या होगा कि लोग फिर ऐसे ही कूड़ा फेंकने लगेंगे। अब यहां पर देखो ये घर बने हुए हैं, है ना, यहां पर घर बने हुए हैं, अब इसके आगे बहुत और भी घर हैं, इधर भी घर हैं, ठीक है। अब ये पीछे पार्क है और ये इस दीवार में क्या किया गया, कूड़ा वाला कूड़ा लेने आया नहीं, तो ये क्या हो गया, कूड़ा सारा यहां पर इकट्ठा हो गया। अब ये जो कूड़ा इकट्ठा है ये क्या करेगा, ये बीमारियां पैदा करेगा। और ये बीमारी कहाँ जाएगी, जो हमारे आस पड़ोस के लोग रह रहे हैं, ये जो दुकानें खुली हुई हैं, जो घर बने हुए हैं, यहाँ पर जो लोग रह रहे हैं, जो हमारे छोटे छोटे बच्चे रहते हैं, जो हमारा पूरा समाज रहता है, वो क्या होगा, इन बीमारियों से ग्रसित होगा। तो ये बीमारियां क्यों आ रही हैं, क्योंकि ये कूड़ा लेने वाले जो एजेंसी थी वो नहीं आई, या कभी-कभी कूड़ा लेने वाले आते हैं, हम खुद ही कूड़ा नहीं देते। क्यों? अरे हम क्यों उसको कूड़ा दें, है ना। जब रात हुई तो हमने कूड़ा क्या किया, ऐसे बाहर फेंक दिया, है ना, या दिन में ही हमने कूड़ा बाहर रोड में फेंक दिया। अब रोड में फेंक दिया, क्या फर्क पड़ता है हमको, है ना, हमने तो कूड़ा रोड में फेंक दिया, हम कूड़ा क्यों दे कूड़े वाले को। कूड़ा हमारे घर में इकट्ठा हुआ, पन्नी भरी, हमने बाहर फेंक दी।
अब वो पन्नी आपने बाहर फेंक दी तो आपको क्या लगता है कि उससे आपके घर में बीमारियां नहीं आएंगी? अब वो जो कूड़ा आपने घर के बाहर, किसी और घर के बाहर या किसी रोड में आपने फेंक दिया है या ऐसी जगहों पे अगर कूड़ा इकट्ठा हो गया है तो ये सारा ही क्या है, बीमारियों का कारण है। और ये बीमारियां कहते हैं ना, अगर हवा चलती है तो हवा लगती जरूर है। तो अगर हवा चल रही है तो ऐसा नहीं है कि आपको लगेगी, जो मेरे बगल में खड़ा है उसको लगेगी और हमको नहीं लगेगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसी तरीके से अगर यहाँ पर कूड़ा सभी लोगों ने आकर के इकट्ठा कर दिया है और सब ये सोचते हैं कि हमको इससे क्या फर्क पड़ता है, तो ये बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि इस कूड़ा इकट्ठा होने से जो बीमारियां हैं वो बीमारियां पूरे समाज को ग्रसित करती हैं। अभी कोरोना वायरस आया जो कि बहुत बड़ा, आप लोगों ने देखा कि किस तरीके से पूरे समाज को इसने क्या किया, ग्रसित किया। तो इस तरीके से तो ये एक छोटा सा उदाहरण है, है ना। हम अक्सर बीमार होते हैं, हमें अक्सर बीमारियां ग्रसित करती हैं, है ना। अक्सर हमको जो है डॉक्टर के पास जाना पड़ता है, दवाइयां लेनी पड़ती है। उसका कारण क्या है? उसका कारण है बेटा, उसका कारण क्या है? उसका कारण है ये सामुदायिक समस्याएं, है ना, कि ये समाज की समस्या है। और समाज में कौन रहता है? हम, है ना। तो हम गलती करते हैं, कूड़ा हम फेंकते हैं, ठीक है, और हमको देख करके फिर कूड़ा सब फेंकते हैं। अगर कभी ऐसा हो कि मान लो आप कूड़ा नहीं फेंकते हो, मान लो आप सोच रहे हो सर हम तो कूड़ा नहीं फेंकते हैं, हमको क्यों कह रहे हो आप? अरे भाई, अब मान लो जैसे आप खड़े हो, ठीक है, अब किसी ने कूड़ा फेंका तो आपने क्या किया, उसको टोक दिया कि अरे भैया कूड़ा यहां नहीं फेंका करो, कूड़े वाला आता है उसको दिया करो। अब ये कूड़ा आपने फेंक दिया है, अब ये कूड़े में क्या है, कूड़े में गंदगी है। ये गंदगी हमारे घर में भी नुकसान पहुंचाएगी और आपके घर में भी नुकसान पहुंचाएगी। इससे क्या होगा, पूरा जो एरिया है, जो पूरा मोहल्ला है वो गंदा होगा। तो इसलिए कूड़े को बाहर नहीं फेंको। तो हमको कूड़ा फेंकना भी नहीं है और जो कूड़ा फेंक रहा है उसको मना भी करना है, ठीक है ना। जो कूड़ा लेने वाले नहीं आ रहे हैं उनको भी बोलना है कि तुम कूड़ा लेने क्यों नहीं आते हो। तो ये एक सामाजिक व्यवस्था है जिसको हमने बनानी है, कोई और इसको बनाने नहीं आएगा। हमको खुद काम करना है, हमें खुद यहां पर मेहनत करनी है, हमें खुद जागरूक होना है। अब सोचो, सोचो कि अगर जो है नालियां साफ ना हो तो क्या होगा, तो गंदगी फैलेगी, बीमारियां फैलेंगी, है ना। अब नालियों में कूड़ा क्या किया, हम ही ने फेंक दिया। अब वहां मान लो कोई नदी बह रही है, कोई नाला बह रहा है, कूड़ा लेके गए वहां कूड़ा फेंक दिया। आप लोगों ने अक्सर देखा होगा, है ना, आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि क्या होता है कि अक्सर जहां पर पानी बह रहा होता है हम लोग वहां पे कूड़ा फेंक देते हैं कि पानी के साथ साथ कूड़ा भी क्या हो जाएगा, बह के चला जाएगा। कहां जाएगा बह के? कहीं नहीं जाता, वो वहीं किनारे इकट्ठा हो जाता है और आगे चल करके प्रदूषण का कारण बनता है। अगर यदि काफी मात्रा में अगर क्या हो जाए, कूड़ा करकट गलियों में अगर फेंका जाता है, जैसा कभी हमने आपको बताया कि अगर क्या है, कूड़ा करकट अगर गलियों में फेंका जाता है अथवा खुले नाले के में रुके हुए पानी में अगर जो है स्थिर पड़ा है तो यहां पर क्या होगा, तो ये खराब खराब स्वास्थ्य की संभावना क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो अगर ऐसा काम किया जाएगा कि कूड़े को जो है बाहर गली में ही फेंक दिया गया, रोड में ही फेंक दिया गया, या फिर उसको पानी में फेंक दिया गया, तो उससे क्या होगा, उससे जो है खराब स्वास्थ्य की संभावनाएं बढ़ जाएंगी, जो हमारा स्वास्थ्य है वो क्या होगा, खराब होगा। अतः इसलिए निष्कर्ष क्या निकलता है कि जो सामुदायिक स्वच्छता है, क्या है, जो सामुदायिक स्वच्छता है, जो समाज की स्वच्छता है, वो वो जो है व्यक्तिगत स्वास्थ्य के लिए क्या है, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। ठीक है, अब स्वस्थ रहने के लिए हमें क्या करना पड़ता है? स्वस्थ रहने के लिए हमको भोजन की आवश्यकता होती है। स्वस्थ रहने के लिए हमको एक स्वस्थ भोजन की आवश्यकता होती है और भोजन को प्राप्त करने के लिए क्या करना पड़ता है, हमको काम करना पड़ता है और काम के लिए हमको अवसर खोजने पड़ते हैं। तो ये सारी चीजें हमको करनी पड़ेंगी स्वस्थ रहने के लिए। और क्या किया जा सकता है? स्वस्थ रहने के लिए प्रसन्न रहना आवश्यक है। अगर आप अगर आप इस तरह से खुश रहोगे, अगर आप हमेशा खुश रहोगे, अब इस तरह का मतलब क्या है? इस तरह का मतलब ये नहीं है कि इसी तरह से, मतलब किससे, मतलब है खुश रहने से, कि आपको खुश रहना है, आपको हेल्दी फूड खाना है, आपको भोजन ऐसा करना है जो कैसा हो, हेल्दी हो, और आपको हमेशा खुश रहने की कोशिश करनी है। जब आपका समाज, आपके आसपास के लोग, आपका फ्रेंड सर्किल ऐसा होगा कि वो अच्छा होगा, आप भी लोगों के प्रति अच्छा सोचेंगे और तो लोग भी आपके प्रति अच्छा ही सोचेंगे। क्यों? क्योंकि ये प्रकृति का नियम है। अगर कोई हमारे बारे में गलत सोच भी रहा है, अगर कोई हमको गिराने की सोच भी रहा है, तब भी वो आपको गिरा नहीं सकता है। बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं। क्यों? क्योंकि हमने कभी ऐसा काम किया ही नहीं, हमने कभी किसी के लिए बुरा सोचा ही नहीं। अगर हमने किसी के लिए बुरा किया है तो हमारा भी बुरा हो सकता है, लेकिन जब हमने किसी का बुरा नहीं किया, हमने किसी के लिए गलत नहीं सोचा, हमने कभी किसी को गिराया नहीं, हमने कभी किसी को परेशान नहीं किया, तो फिर हमको भी कोई इस तरह की चीजें नहीं कर सकता है। क्यों? क्योंकि ये क्या है, प्रकृति का नियम है, it is the rule of nature. तो स्वस्थ रहने के लिए क्या करना पड़ता है, हमको प्रसन्न रहने का आवश्यक है। और यदि किसी से हमारा व्यवहार ठीक नहीं है, यदि किसी से हमारा व्यवहार ठीक नहीं है तो एक दूसरे से, एक दूसरे से क्या होगा, डर होगा, तो फिर हम प्रसन्न और स्वस्थ नहीं रह सकते हैं। अब हमारा व्यवहार ही नहीं खराब है, व्यवहार ही नहीं सही है, हम दोस्त से अपने लड़ गए, अब हमारी अगर किसी मेरे फ्रेंड से या मेरे किसी फ्रेंड की हमसे ही अगर क्या हो गई, लड़ाई हो गई, आपस में दुश्मनी हो गई, तो वो क्या हो गया, वो मेंटल हेल्थ की प्रॉब्लम हो गई। अब आप हमेशा उसी के बारे में सोचते रहोगे, यार उसको मारना है, यार ये करना है, यार वो, तो फिर गलत ख्याल आएंगे, गलत विचार आएंगे, और ये क्या होगा, इसको बोलते हैं खराब मानसिक स्वास्थ्य। इसको क्या बोलते हैं, खराब मानसिक स्वास्थ्य बोलते हैं। तो स्वास्थ्य का मतलब सिर्फ यही नहीं है कि कोई बीमारी हमको आकर के लगे, सिर्फ ये जरूरी नहीं है। बीमारी के साथ साथ क्या है कि अगर हमारा सामाजिक जो है स्वास्थ्य नहीं अच्छा, अगर हमारे समाज में हमारा व्यवहार अगर नहीं अच्छा है, अगर हमारा मानसिक स्वास्थ्य नहीं अच्छा है, किसी लोगों के प्रति हमारी भावनाएं, हमारा व्यवहार अगर सही नहीं है, तो फिर वहां पर क्या होता है कि हम स्वस्थ भी नहीं हैं। ठीक है ना।
इसलिए इसलिए व्यक्तिगत व्यक्तिगत स्वास्थ्य के लिए हम अगर स्वस्थ रहें उसके लिए जरूरी क्या है, सामाजिक समानता बहुत आवश्यक है। आप समाज में किस तरीके से व्यवहार कर रहे हैं ये बहुत ही ज्यादा जरूरी है। किसके लिए? व्यक्तिगत स्वास्थ्य के लिए। आप स्वस्थ हैं ये कैसे पता चलेगा? आपका समाज में व्यवहार कैसा है। इस हम इसी प्रकार सोच सकते हैं कि अनेक जो सामुदायिक समस्याएं हैं वो हमारे व्यक्तिगत स्वास्थ्य को कैसे प्रभावित करती हैं। अब ये देखो यहां पर क्या दिखाया गया, पांच चीजें दिखाई गई हैं कि आपको क्या करना चाहिए। ठीक है, तो आपको क्या करना चाहिए, तो जो जल के स्रोत हैं उसको सुरक्षित रखना चाहिए। क्या करना चाहिए? जो जल के स्रोत हैं उसको सुरक्षित रखना चाहिए। जल का उपचार और संचरण करें। ठीक है, खाना बनाने से पूर्व, खाना बनाने से पूर्व हाथ धुलें। जब आप फ्रेश होने जाएं, जब आप बाथरूम जाएं, जब आप फ्रेश होने जाएं तो मल त्याग के बाद हाथ जरूर धुलें। ठीक है, खाद्य को ढक करके रखें। खाने को क्या करना है, ढक करके रखना है। ठीक है, मक्खियों को नियंत्रित करें। अब उसको खाने को जब आप ढक करके रखोगे, जब आप खाने को ढक करके रखोगे तो क्या होगा, तो उससे उसमें जो मक्खियां हैं, जो कीड़े मकोड़े हैं, जो मच्छर हैं, जो बड़े बड़े जो हमको दिखाई दे रहे हैं, वो क्या रहेंगे, वो नियंत्रित रहेंगे, वो उस पर आकर के नहीं गिरेंगे। ठीक है, और उपयोग करने के पूर्व जो सब्जियां हैं, जो फल हैं, उनको साफ करें। देखो यही सारी चीजें हमने आपको शुरुआत में बताई थी, है ना, यही सारी चीजें हमने आपको शुरुआत में बताई थी ना। क्या करना है आपको, जो है हाथ धुलना है, है ना, हमेशा आपको स्वच्छ रहना है, खाने को ढक करके रखना है, खुला हुआ पानी नहीं पीना है, सब्जियों को, फलों को हमेशा क्या करना है, साफ रखना है, खुले में मल त्याग ना करें। हालांकि आज तो अब तो कोई नहीं करता होगा, लेकिन फिर भी फ्रेश अगर होने जा रहे हैं तो वो खुले में नहीं जाना चाहिए। अक्सर ये समस्याएं कहाँ आती हैं, गांवों में आती हैं। लेकिन अब तो हमारे गांव भी क्या हो गए हैं, बहुत ज़्यादा डेवलप हो गए हैं कि अब वो, वो भी वो लोग भी क्या करते हैं, घरों में ही जाते हैं फ्रेश होने के लिए, बाहर नहीं जाना चाहिए। बाहर इसलिए नहीं जाना चाहिए, उससे हमारा वातावरण क्या होता है, प्रदूषित होता है। ठीक है, इसी प्रकार उचित जल की निकासी की व्यवस्था होना चाहिए। पानी किसी एक जगह पर इकट्ठा ना रहे। अगर पानी किसी एक जगह पर इकट्ठा रहेगा तो फिर वो आपने अक्सर सुना होगा कि वो मलेरिया का कारण बनता है। मलेरिया क्या है, मच्छरों के द्वारा फैलता है। जहां पानी इकट्ठा बना रहेगा वहां पर जो मच्छर हैं वो क्या हो जाएंगे, आकर के इकट्ठा होंगे, फिर वो रिप्रोडक्शन करेंगे, अपनी संख्या को बढ़ाएंगे और फिर वो मच्छर हर जगह जाते हैं, आपको काटेंगे, आपका खून भी पिएंगे, आपको नुकसान भी पहुंचाएंगे। तो हर तरीके से वो क्या करते हैं, समस्याएं पैदा करते हैं। इसलिए करना क्या है, जल को कहीं भी एकत्रित ना होने दें। अगर कहीं पानी भरा है तो उसके निकलने की व्यवस्था बनानी चाहिए। ठीक है, जल का उपचार करना चाहिए। तो ये जो सारी चीजें हैं बेटा, ये साफ सफाई एवं स्वच्छता के द्वारा, स्वच्छता के द्वारा रोग संचरण से बचाव है कि रोग ना हो, इसके लिए ये कुछ पांच चीजें हैं जो हमको करनी चाहिए। ठीक है, इसके बाद कह रहे हैं स्वस्थ रहने और रोग मुक्त में अंतर क्या है? क्या अंतर है कि हम स्वस्थ हैं या फिर हम रोग मुक्त हैं? अब आप यहां पर समझो, यहां पर एक थोड़ी सी कंट्राडिक्टरी वाली प्रॉब्लम है। मतलब आप सोच रहे होगे सर स्वस्थ रहना और रोग मुक्त रहना दोनों ही क्या है, एक ही चीज है। नहीं बेटा, ये एक ही चीज नहीं है। स्वस्थ रहने का मतलब, और हमने आपको बताया स्वस्थ रहने का मतलब ये नहीं है कि आप रोग मुक्त हैं। इसको कैसे समझते हैं? अभी मैंने आपको यही बात थोड़ी देर पहले बताई थी कि जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है कि आपको कोई बीमारी हो। ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं कि आपको कोई बीमारी हो तभी आप क्या होंगे, बीमार होंगे। बीमार होने के लिए किसी बीमारी का होना जरूरी नहीं है, है ना। आप बैठे हो और आपका बैठे बैठे आपका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, ये भी एक तरह का क्या है, बीमारी है, ठीक है। तो इसका मतलब कि आप स्वस्थ नहीं हैं। अगर आप बैठे हैं और आपका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, आप डिप्रेशन में जा रहे हैं, आपकी मानसिक अवस्था, मेंटल हेल्थ सही नहीं है, आपका सामाजिक व्यवहार सही नहीं है, तो ये भी क्या है, ये भी इसका मतलब ये नहीं है कि आप स्वस्थ हैं, आप स्वस्थ नहीं हैं। यदि हम इसे स्वास्थ्य समझते हैं तो रोग अथवा व्याधि क्या है, हम ये सरलता से पाते हैं कि बिना किसी बिना किसी विशेष रोग के भी, बहुत ध्यान से समझनी इस लाइन को बेटा, बिना किसी विशेष रोग के भी आप क्या हो सकते हैं, अस्वस्थ हो सकते हैं। मतलब जरूरी नहीं कि आपको कोई रोग हो तभी आप क्या हो, अस्वस्थ हो। अगर आपको कोई रोग नहीं है, बिना किसी विशेष रोग के भी आप क्या हो सकते हैं, अस्वस्थ हो सकते हैं, बीमार हो सकते हैं। कोई रोग, कोई भी बीमारी ना होने का अर्थ यह नहीं है कि आप स्वस्थ नहीं है, ठीक है। अगर कोई रोग आपको नहीं है तो इसका मतलब यह नहीं है कि आप स्वस्थ हैं। कहीं ना कहीं वो जो डिप्रेशन है, वो डिप्रेशन भी आपके अनहेल्दी का क्या है, अनहेल्दी का कारण है, ठीक है ना। कि आप, जरूरी नहीं कि आपको कोई खांसी, जुकाम, बीमारी या कोई बड़ी बीमारी हो, आपको डॉक्टर के पास अगर आप नहीं जा रहे हो, लेकिन फिर भी आप किसमें हो, आप डिप्रेशन में हो, आपकी जो सोचने की अवस्था है, आपका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, आपका जो है घर में मन नहीं लग रहा, आप बैठते हो तो जो है अब एक अजीब से ख्याल जो है मन में आते हैं, एक अजीब से विचार मन में आते हैं, इसका मतलब यह सिद्ध करता है कि आप स्वस्थ नहीं हैं, ठीक है। अगर मान लो कोई डांस करने वाला व्यक्ति है, कोई नर्तक है, कोई डांस करने वाला व्यक्ति है, तो उसके अच्छे स्वास्थ्य का अर्थ यह है कि वह शिष्टतापूर्वक अपने शरीर द्वारा विषम परिस्थितियों की मुद्रा में भी क्या कर सके, अभिव्यक्ति कर सके, मतलब वो अच्छे से डांस कर सके। अगर कोई व्यक्ति अगर मान लो डिप्रेशन में है तो फिर वो उसका मन क्या डांस करने में लगेगा, नहीं लगेगा। अब फिर वो किस तरीके से डांस करेगा, फिर वो इस तरीके से डांस करेगा, उसका मन फिर जो है उस चीज में नहीं लगेगा, ठीक है। तो वही यहां पर सारे उदाहरण दिए गए हैं कि अगर आप मान लो कोई संगीतकार हो, ठीक है ना, तो संगीतकार के लिए क्या जरूरी है कि संगीतकार का अर्थ है कि वह एक लंबा सा श्वास ले, है ना। अगर मान लो आपको बांसुरी बजानी है, उसके लिए पहले आपको एक लंबी सी सांस लेनी पड़ेगी, फिर आप उसमें धीरे धीरे क्या करोगे, वहां से उसमें डालोगे हवा को। तो जब लंबा सा आप श्वास ले, जिससे कि वह बांसुरी में रह करके क्या करे, स्वर को नियंत्रित कर सके। ठीक है ना, हमें अपनी विशिष्ट क्षमता को प्राप्त करने का अवसर भी वास्तविक स्वास्थ्य के लिए क्या है, आवश्यक है। इस प्रकार यदि किसी रोग के लक्षणों की अभिव्यक्ति बिना अस्वस्थ के भी हो सकती है। यही कारण है कि जब आप स्वास्थ्य के विषय में सोचते हो तो समाज और समुदाय के विषय में सोचते हो। ठीक है ना, जब स्वास्थ्य का मतलब क्या है, स्वास्थ्य का मतलब सिर्फ ये नहीं कि हम हेल्दी हों, स्वास्थ्य का मतलब ये भी है कि हम जिस समाज में रह रहे हैं वो समाज में हमारा व्यवहार कैसा है, हमारी वहां पर जो है व्यक्तिगत हमारी अवस्था कैसी है, हम किसी के साथ किस तरह का व्यवहार कर रहे हैं, लोग हमारे साथ किस तरह का व्यवहार कर रहे हैं। तो ये जो समाज है, यह समुदाय है, यह भी बहुत एक सोचने का विषय है, एक जरूरी विषय है। जब हम रोग के विषय में सोचते हैं, जब हम किसी बीमारी के विषय में सोचते हैं कि ये कोई पर्टिकुलर बीमारी है, तो फिर उस वक्त जो है हम सिर्फ अपने बारे में विचार करते हैं। अगर कोई बीमारी के बारे में सोचेंगे तो हम अपने बारे में विचार करेंगे कि यार हमको ये बीमारी हो गई है, हमको डॉक्टर के पास जाना है, हमको सर्दी जुकाम हो गया है, हमको मेडिकल स्टोर से जाकर के ये दवाई लेनी है। तो अगर कोई रोग है तो अपने बारे में सोचेंगे। लेकिन अगर हम स्वास्थ्य के विषय में सोचते हैं, सिर्फ और सिर्फ जब स्वास्थ्य के बारे में सोचना है तो फिर वो समाज और समुदाय के बारे में सोचते हैं। तो स्वास्थ्य, स्वस्थ रहना और रोग के बारे में सोचना, ये दोनों ही क्या है, दोनों ही अपने बारे में अलग-अलग चीजें हैं। स्वस्थ रहने और रोग मुक्त में अंतर है। जब आप स्वास्थ्य के बारे में सोचते हो तो आप समाज और समुदाय के बारे में सोचते हो, वहीं जब आप किसी रोग के बारे में, किसी बीमारी के बारे में सोचते हो तो फिर आप सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में विचार करते हो। ठीक है ना। तो ये यहां पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन है कि स्वस्थ रहने का मतलब सिर्फ रोग मुक्त रहना नहीं होता है, मानसिक स्वास्थ्य भी जरूरी है और सामाजिक स्वास्थ्य भी जरूरी होता है। ठीक है, अब चलो, अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग जो आ, एग्जाम के पर्सपेक्टिव से जो आने वाले महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं उनकी कुछ चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहां पर क्या कह रहा है कि भारत में उच्च मृत्यु दर के कोई दो कारण बताओ। ऐसा कोई दो कारण बेटा बताओ जिससे क्या है कि भारत में जो मृत्यु दर है वो क्या हो गई है, ज्यादा हो गई है। तो भारत में उच्च मृत्यु दर के जो कारण है वो क्या है, पहला कारण है बेटा गरीबी। पहला कारण क्या है, पहला कारण है गरीबी और दूसरा कारण है शिक्षा की कमी। ये दो मेन कारण हैं। ठीक है, अगर गरीबी है, अगर हमारे देश में क्या है, गरीबी है, तो ये उच्च मृत्यु दर का क्या है, मुख्य कारण है, जिससे लोग बच्चों को संतुलित आहार नहीं दे पाते हैं। गरीबी की वजह से आहार लेना, जैसे कि अभी हमने आपको यहां पर बताया था क्या कि।
ये हमने आपको यहां पर बताया था कि आहार जो हमको लेना है वो कैसा लेना है, संतुलित आहार लेना है। तो जब आप संतुलित आहार लोगे तो संतुलित आहार कैसे लोगे? अगर कोई व्यक्ति गरीब है तो जो बेचारा जो गरीब व्यक्ति है वो जो बेचारा गरीब व्यक्ति है वो फल फ्रूट्स कैसे खा पाएगा? उसके लिए क्या होना चाहिए? उसके लिए पैसे होने चाहिए, है ना। तो गरीबी एक बहुत बड़ा कारण है किसके लिए? मृत्यु दर के लिए। वहीं शिक्षा की कमी भी क्या है, एक महत्वपूर्ण कारण है। जो अधिसंख्य लोग हैं, अधिकांश लोग, अधिसंख्य का मतलब जो अधिकांश लोग हैं कैसे हैं, वो अशिक्षित हैं। अगर अगर अशिक्षित हैं, अगर शिक्षा की कमी है तो वे अपने बच्चों की बीमारी या फिर व्यक्तिगत स्वच्छता या फिर संतुलित आहार के महत्व के बारे में नहीं जानते हैं, जो किस चीज का कारण बनता है, जो बीमारी का कारण बनता है और आगे चल करके वो बीमारी वो बीमारी मृत्यु दर में जाकर के बदल जाती है, ठीक है ना। तो गरीबी और शिक्षा की कमी ये दो एक महत्वपूर्ण कारण है किसके, मृत्यु दर के, जो बहुत ही ज्यादा बढ़ता जा रहा है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे तो अच्छे स्वास्थ्य की कोई दो आवश्यक स्थितियां, कि अच्छे स्वास्थ्य का मतलब क्या है कि आप हेल्दी हैं या लोग स्वस्थ रहें, उसके लिए कोई दो आवश्यक स्थितियां बताओ। तो पहली स्थिति क्या है कि पहली स्थिति है कि हमको अच्छा और संतुलित आहार करना चाहिए। कैसा आहार लेना चाहिए बेटा? जो हम भोजन ले रहे हैं वो अच्छा होना चाहिए, फ्रेश होना चाहिए और संतुलित आहार होना चाहिए। जितनी भूख लगी है उतना खाएं, भूख से ज्यादा नहीं खाने का, है ना, क्योंकि भूख से ज्यादा खा लोगे तो फिर ना काम करने में मन लगेगा ना पढ़ाई में मन लगेगा। तो अच्छा आहार लेना है और संतुलित आहार लेना है, ये एक अच्छे स्वास्थ्य की क्या है, स्थिति है। और दूसरा वही उचित और जैविक और भौतिक वातावरण होना चाहिए, ठीक है ना। जैसे कि हमने आपको बताया था जो एनवायरनमेंट है, जो हमारे आसपास का जो वातावरण है वो कैसा होना चाहिए। जैविक का मतलब जो है वहां के लोग अच्छे होने चाहिए, भौतिक का मतलब है कि आसपास पेड़ पौधे होने चाहिए, एनवायरनमेंट बढ़िया होना चाहिए, ठीक है ना। तो हमारा जो समाज, जिस समाज में हम रह रहे हैं वहां के लोग, हमारा व्यवहार उनके प्रति कैसा है वो अच्छा होना चाहिए और आसपास पेड़ पौधे होने चाहिए जिनसे हम लोग एक स्वस्थ, एक एनर्जेटिक आपस में फील कर सकें। तो ये जो दो मेन कारण है किसके, अच्छे स्वास्थ्य के, ये दो मेन कारण हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, रोग मुक्ति की, कि आप रोग से मुक्त रहें, इस रोग मुक्ति की कोई दो परिस्थितियां बताइए। तो पहली परिस्थिति बेटा क्या है, पहली परिस्थिति तो वही हो गई, अच्छा और संतुलित आहार। क्या हो गया, अच्छा और संतुलित आहार, कि जो आहार है वो कैसा होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए और संतुलित होना चाहिए, तो उससे हम स्वस्थ भी रहेंगे और रोग मुक्त भी रहेंगे, ठीक। तो ये चीज यहां पर आ गई। और दूसरा कि जो हमारी हैबिट है, वो जो हमारी आदतें हैं वो कैसी होनी चाहिए, वो अच्छी होनी चाहिए। जब हमारी आदतें अच्छी रहेंगी, हमारा व्यवहार अच्छा रहेगा, तो इससे क्या होगा कि जब हमारा व्यवहार अच्छा रहेगा तो हमारा जो आपस का जो फ्रेंड सर्किल है, है ना, वो भी एक मस्त रहेगा और स्वस्थ फ्रेंड सर्किल रहेगा, एक अच्छा और मजबूत जिसको फ्रेंड सर्किल कहते हैं वैसा रहेगा। आपस में कोई भी जो मनमुटाव होता है वो नहीं रहेगा, जिससे हमारी मेंटल हेल्थ भी सही रहेगी और हमारा सामाजिक जो स्वास्थ्य है वो भी क्या रहेगा, अच्छा रहेगा। साथ ही साथ क्या जरूरी है कि वातावरण भी कैसा होना चाहिए बेटा, स्वच्छ वातावरण होना चाहिए। तो स्वच्छ वातावरण भी क्या है, हमारे रोग मुक्ति के लिए बहुत जरूरी है। जैसा कि अभी हमने आपको दिखाया था कि अगर हमारे आसपास कोई कूड़ा इकट्ठा होगा, अगर हमारे पास क्या होगा, अगर हमारे पास कुछ इस तरह की अवस्था होगी कि हमारे मोहल्ले में, हमारे एरिया में क्या है, अगर बहुत सारा कूड़ा इकट्ठा है तो फिर ये कहीं ना कहीं किसका कारण बनता है, बीमारी का कारण बनता है। तो ये बीमारी का कारण ना बने, इसके लिए हमको क्या करना है, अपने वातावरण को स्वस्थ रखना है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ऐसे तीन कारण लिखिए, ऐसे ऐसे तीन कारण लिखिए जिससे आप सोचते हो कि आप बीमार हैं। आप क्या सोचते हो कि आप बीमार हैं, ऐसे तीन कारण लिखिए। और चिकित्सक के पास जाना चाहते हैं, कहां जाना चाहते हैं, चिकित्सक के पास जाना चाहते हैं। यदि इनमें से जो यहां पर दिए गए, यदि इनमें से एक भी लक्षण हो तो फिर भी चिकित्सक के पास जाना चाहेंगे, क्यों, क्या कारण है कि आप जाएंगे या फिर क्या कारण है कि आप नहीं जाएंगे, है ना। क्वेश्चन समझ रहे हो, क्वेश्चन कह रहा है कि अगर आप बीमार हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि आप बीमार हैं, तो क्या आप डॉक्टर के पास जाना चाहेंगे या फिर आप नहीं जाना चाहेंगे, दोनों ही चीजें आपको बतानी है। तो पहली बात, पहली बात बेटा कि यदि आप बीमार हैं, यदि आप क्या हैं, बीमार हैं, तो कैसे पता चलेगा कि आपको जो रोग है उसका कोई चिन्ह दिखाई देगा, मतलब उसका कोई ऐसा लक्षण दिखाई देगा। चिन्ह का मतलब क्या है यहां पर, चिन्ह का मतलब यहां पर लक्षण से है। क्या दिखाई देगा, ऐसा कोई लक्षण दिखाई देगा जिससे क्या पता चल, क्या पता चलेगा कि आप बीमार हैं। फिर दूसरा, यदि आप बीमार हैं, यदि आप बीमार हैं तो रोग का कोई लक्षण दिखाई दे, जैसे कि दस्त होना, जैसे कि सिर दर्द होना, ठीक है, ये होना चाहिए। तीसरी बात कि यदि आप बीमार हैं, यदि आप बीमार हैं तो शरीर का कोई अंग सही कार्य नहीं कर रहा होगा। अगर आप बीमार हैं तो शरीर का कोई अंग, या अगर आपको सर दर्द है तो क्या सोचने की क्षमता क्या काम करेगी। फिर आपको बोला जाए कि चलो आप हमको जरा ये वाला चैप्टर सुनाओ, तो क्या आप सुना पाओगे? आप बोलोगे नहीं सर, अभी मेरे सर में दर्द हो रहा है, मैं बाद में याद करूंगा, अभी मुझे याद नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब कि हमारे शरीर का जो कोई अंग है वो सही से कार्य नहीं कर रहा होगा। वहीं रोग का चिन्ह या फिर लक्षण दिखाई देने पर डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर ऐसी कोई समस्या आ रही है, कोई उसका रोग का कोई चिन्ह दिखाई दे रहा है, कोई चोट लग गई है, है ना, या फिर कोई ऐसा लक्षण दिखाई दे रहा है जैसे कि सरदर्द है या लूज मोशन है, तो ऐसी स्थिति में आपके पास डॉक्टर के पास आपको जाना चाहिए, ठीक है ना। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर हो गया।
वहीं अगर आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जब हम बीमार होते हैं, जब हम बीमार होते हैं तो सुपाच्य तथा पोषण युक्त भोजन खाने का परामर्श क्यों दिया जाता है? ऐसा क्यों कहा जाता है कि आपको भोजन, संतुलित भोजन लेना है, आपको पोषक तत्व वाला भोजन लेना है, मोमोज से काम नहीं चलेगा, स्प्रिंग रोल से काम नहीं चलेगा, जो है पिज्जा बर्गर से काम नहीं चलेगा। कैसा भोजन लेना है आपको? पोषण युक्त भोजन लेना पड़ेगा। ऐसा भोजन लेने के लिए आपको परामर्श क्यों दिया जाता है? तो उसका कारण क्या है कि बीमार होने पर सुपाच्य और पोषण युक्त भोजन अगर हम लेंगे तो उससे क्या है, हमारा स्वास्थ्य सही रहता है, क्योंकि हमारे स्वास्थ्य को चाहिए पोषक युक्त भोजन। वहीं जो भोजन है वो हमको क्या देता है बेटा? ऊर्जा देता है, ठीक है ना। इसके अलावा हमारे जो ऊतक हैं, टूटे फूटे ऊतकों की क्या करता है? मरम्मत करता है, ठीक है ना। तो हमको हमेशा भोजन कैसा लेना है? पोषक युक्त भोजन लेना है। कैसा लेना है? पोषक युक्त, जिसमें क्या हो? पोषक हो, ठीक है ना। संतुलित आहार लेना है। क्या करना है? संतुलित आहार लेना है जिसमें क्या हो? पोषक तत्व हो, ठीक है ना। पोषक तत्व में क्या आ जाता है? जो पोषक, जो पोषण युक्त भोजन है इसमें क्या आ जाता है? इसमें आ जाएगा बेटा क्या? बहुत सारी चीजें। इसमें आ जाएगा कार्बोहाइड्रेट, क्या आ जाएगा? कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए हमारे भोजन में, प्रोटीन होना चाहिए हमारे भोजन में, मिनरल्स होना चाहिए हमारे भोजन में, विटामिन होना चाहिए हमारे भोजन में, वसा होना चाहिए। तो प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन्स, वसा और मिनरल्स, ऐसी चीजें हमारे भोजन में होनी चाहिए। ऐसे भोजन को क्या बोलते हैं? ऐसे भोजन को पोषण युक्त भोजन कहते हैं। तो ये जो पोषण युक्त भोजन है जिसमें क्या है, संतुलित आहार हमको जो है यहां पर लेना चाहिए, ठीक है ना। और पोषक युक्त के अगर भोजन की बात करेंगे तो उसमें क्या क्या होना चाहिए? अब तुम मोमोज खाओगे, पिज्जा खाओगे, वहां पे तुमको जो है प्रोटीन नहीं मिलेगा, वहां तुमको विटामिन्स नहीं मिलेंगे, वहां तुमको मिनरल्स नहीं मिलेंगे। तो ऐसा भोजन लेना है जिसमें ये सारे के सारे पोषक तत्व मौजूद हों। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न कारण देते हुए समझाइए। अब ये चार क्वेश्चन है, एक एक करके अलग अलग क्वेश्चन है, हर एक क्वेश्चन को अच्छे से यहां पर समझेंगे कि जो स्वस्थ शरीर है, स्वस्थ शरीर को कायम रखने के लिए संतुलित आहार आवश्यक है। ये वही संतुलित आहार जो भी हमने आपको पहले डिस्कस किया, पहले इसकी हम लोगों ने चर्चा करी कि एक स्वस्थ भोजन के लिए क्या जरूरी है, संतुलित आहार जरूरी है। ऐसा क्यों है, इसका हमको क्या बताना है, कारण देना है यहाँ पर कि हमको संतुलित भोजन क्यों करना चाहिए। तो बेटा जो संतुलित आहार है उसमें क्या होता है, उपयुक्त मात्रा में खनिज लवण पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? उपयुक्त मात्रा में खनिज लवण होते हैं।
ठीक है, और विटामिन्स होते हैं, ठीक है। तो उपयुक्त मात्रा में जो संतुलित आहार है उसमें उपयुक्त मात्रा में आपको खनिज लवण मिल जाएंगे, विटामिन्स मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको क्या मिल जाएंगे, सभी पोषक तत्व मिल जाएंगे। अब सभी पोषक तत्व का मतलब क्या हो गया यहां पर, तो अभी हमने आपको बताया था ना, क्या बताया था, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, मिनरल्स, विटामिन और वसा, ये पांच पोषक तत्व होते हैं। क्या होते हैं, पांच पोषक तत्व होते हैं। तो खनिज और विटामिन्स के अलावा क्या बचा, कार्बोहाइड्रेट बचा, है ना। देखो क्या बचा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा, ये क्या हो गए, ये अन्य पोषक तत्व हो गए। तो खनिज और विटामिन्स के अतिरिक्त कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा आदि पाए जाते हैं। और ये जो पोषक तत्व हैं, ये जो पोषक तत्व हैं, इनके द्वारा क्या होता है, कोशिकाओं का निर्माण होता है। क्या होता है, कोशिकाओं का निर्माण होता है। अतः शरीर के स्वस्थ विकास के लिए, अतः शरीर के स्वस्थ विकास के लिए संतुलित आहार क्या है, होना चाहिए। संतुलित आहार हमको लेना चाहिए। यह संतुलित आहार लेना क्या होता है, अति आवश्यक होता है। ठीक, तो ये हो गया कि हमको जब भी भोजन लेना चाहिए तो उसमें एक संतुलित आहार लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि संतुलित आहार में ये पांचों चीजें पाई जाती हैं, पांचों पोषक तत्व पाए जाते हैं, चाहे वो कार्बोहाइड्रेट हो या वो प्रोटीन हो, विटामिन्स हो, मिनरल्स हो या फिर वसा हो। ये सारे क्या है, पोषक तत्व हैं जो कहाँ पाए जाते हैं बेटा, संतुलित आहार में पाए जाते हैं। वहीं जब हम दूसरे क्वेश्चन की बात करेंगे तो यदि किसी जीव का स्वास्थ्य आसपास के परिवेश की अवस्थाओं पर निर्भर करता है, कह रहा है कि किसी जीव का जो स्वास्थ्य है, किसी व्यक्ति का जो हेल्थ है, जो स्वास्थ्य है, वो आसपास के परिवेश की अवस्थाओं पर निर्भर करता है। ऐसा क्यों? तो अभी हमने आपको यहां पर बताया था कि, कि किसी जीव का जो अच्छा स्वास्थ्य है उसके लिए आसपास की जो वातावरण है, जो वातावरण की परिस्थिति है, जैसे कि स्वच्छ वायु हो गई, हमने आपसे कहा था ना कि आसपास क्या होना चाहिए, वातावरण स्वच्छ होना चाहिए, पेड़ अच्छे होने चाहिए। अच्छे क्या होने चाहिए, पेड़ होने चाहिए। अगर पेड़ होंगे उससे आपको क्या मिलेगा, स्वच्छ वायु मिलेगी। जल स्वच्छ होना चाहिए और स्वच्छता मतलब कि साफ सफाई अच्छी होनी चाहिए, ठीक है ना। ये जो स्वच्छ वायु है, स्वच्छ जल है और ये स्वच्छता होना क्या है, बहुत ही जरूरी है। ठीक, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हमारा जो परिवेश है वो खड़े हुए पानी से मुक्त होना चाहिए। क्यों? क्योंकि भैया पानी का साफ सुथरा होना बहुत ही जरूरी है। हमारे परिवेश में खड़े हुए पानी से मुक्त होना चाहिए, क्योंकि जो ठहरा हुआ पानी है, हमने आपको बताया था ना, जैसे मलेरिया जैसी बीमारी को क्या करता है, जन्म देता है। अगर पानी किसी एक जगह पर जमा रहेगा तो हमको क्या करना है, पानी के लिए निकास बनाना है। अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको ये पॉइंट वहां पर समझाया था। तो पानी जो ठहरा हुआ पानी है वो मच्छरों के लिए क्या करता है, जनन स्थल बन जाता है। मच्छरों के लिए जनन स्थल बन जाता है। वो मच्छर वहां पर रिप्रोडक्शन करके जनन करके अपनी संख्याओं को बढ़ाते हैं, ठीक है। तो जो ठहरा हुआ पानी है वो मच्छरों के लिए क्या बन जाता है, जनन स्थल का कार्य बन जाता है। वहां पर वो अपनी संख्या को बढ़ाएंगे, संख्या को बढ़ाने के बाद फिर क्या करेंगे, बीमारियों को फैलाएंगे। कौन सी बीमारियों को फैलाएंगे, जैसे मलेरिया हो गया, जैसे डेंगू हो गया, इस जैसी बीमारियों को वो वहां पर फैलाएंगे। इसलिए पानी कैसा होना चाहिए, ठहरा हुआ पानी नहीं होना चाहिए। चौथा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अच्छे स्वास्थ्य के लिए सामाजिक समरसता, मतलब जो सामाजिक व्यवस्था है वो और आर्थिक व्यवस्था क्या होती है, आवश्यक होती है। किसके लिए, एक अच्छे स्वास्थ्य के लिए। आर्थिक अवस्था भी होना चाहिए, पैसा भी होना चाहिए, क्योंकि पैसा जरूरी है। अगर पैसा होगा तो उससे आप स्वस्थ भोजन कर पाएंगे। देखो मैंने ये पॉइंट आपको कहां बताया था, देखो मैं आपको याद दिलाता हूं अभी। ये पॉइंट मैंने आपको बताया था ना कि अच्छे भोजन के लिए क्या होगा। ये देखो, देखो यहां पर क्या लिखा है, स्वस्थ रहने के लिए भोजन की आवश्यकता होती है, और यही पॉइंट आपको यहां लिखना है, स्वस्थ रहने के लिए भोजन की आवश्यकता होती है और भोजन को प्राप्त करने के लिए हमें काम करना पड़ेगा और काम करने के लिए हमको अवसर खोजने पड़ते हैं। तो ये क्या है, ये आर्थिक समानता है, है ना, कि जब आपके पास पैसा आएगा तभी आप क्या कर सकते हैं, आप वहां पे बढ़िया स्वस्थ जो है स्वस्थ भोजन आप कर सकते हैं, और स्वस्थ भोजन करेंगे तो स्वस्थ रहेंगे। तो स्वस्थ भोजन कब करेंगे, स्वस्थ भोजन तभी कर पाएंगे जब आपके पास पैसा होगा। पैसा कब होगा, जब आप काम करेंगे, है ना। तो काम करने से पैसा आएगा और पैसे से, है ना, पैसे से फिर सारी चीजें हम लोग जो है खरीद सकते हैं, जो अच्छी चीजें जो हमारे स्वास्थ्य के लिए क्या है, जरूरी है। तो इसलिए क्या है, इसलिए आर्थिक, आर्थिक अवस्था क्या है, आवश्यक है, और वहीं सामाजिक समरसता भी जरूरी होती है। तो उसका क्या कारण है, तो यही चीज हम लोग आगे चल करके लिखेंगे कि अच्छे स्वास्थ्य के लिए चाहे सामाजिक समरसता हो या फिर आर्थिक स्थिति हो, वो आवश्यक होती है। क्यों? क्योंकि स्वास्थ्य का जो अर्थ है वो शारीरिक, मानसिक और सामाजिक स्वास्थ्य है। हमने आपको बताया था सिर्फ और सिर्फ शारीरिक शब्द नहीं लेंगे, है ना, सिर्फ और सिर्फ शारीरिक ना लेकर के शारीरिक, मानसिक और सामाजिक तीनों पॉइंट यहां पर हम लोग लेंगे, ठीक है ना। जब भी स्वास्थ्य की बात करी जाएगी तो आप हमेशा सिर्फ एक शारीरिक स्वास्थ्य की बात ना करके शारीरिक स्वास्थ्य की बात भी करेंगे, मानसिक स्वास्थ्य की बात भी करेंगे और सामाजिक स्वास्थ्य की भी बात करेंगे। इसलिए जो, इसलिए जो हमारा सामाजिक परिवेश है, वो हमारा सामाजिक परिवेश, जो हमारा सामाजिक परिवेश है वो किसी व्यक्ति के स्वास्थ्य के लिए क्या है, महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और यहां पर आप वो वाला पॉइंट भी ऐड करेंगे क्या, कि जो आर्थिक अवस्था है, आर्थिक अवस्था कैसे आएगी, जब हमारे पास काम होगा तो उस काम से क्या होगा, पैसे आएंगे, और उस पैसे से क्या होगा, हम जो है स्वच्छ फ्रूट्स, अच्छे फल या पोषक तत्वों को खरीद सकते हैं, जिससे हमारा स्वास्थ्य क्या रहेगा, अच्छा रहेगा।
वही देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ कि निम्नलिखित में से किन परिस्थितियों में आप बीमार हो सकते हैं। ऐसी कौन सी इन तीनों में से परिस्थिति है जिसमें आप बीमार होंगे। पहला क्वेश्चन कह रहा है जब आपकी परीक्षा का समय आ रहा हो। सही बात है भाई, जब आपकी परीक्षा का समय आता है, जब हमारे पेपर आते हैं, एग्जाम टाइम, उस वक्त हम ज्यादा ज्यादा बीमार पड़ते हैं, है कि नहीं, है ना। तो क्या ये बीमार होने का कारण है? अरे बिल्कुल नहीं है भाई, पेपर आने के बाद तो अच्छे अच्छों की तबीयत खराब हो जाती है। दूसरा कह रहा है जब आप बस या रेलगाड़ी में दो दिन तक सफर कर रहे हो, तो दो दिन तक सफर करोगे तो उससे क्या होता है, उसे थकान हो जाती है। क्या होता है, थकान हो जाती है। तो थकान एक अलग चीज है और बीमार होना एक अलग बात है। तो ये भी पॉइंट क्या हो गया, गलत हो गया। ठीक, तीसरा कह रहा है कि जब आपका मित्र खसरा से पीड़ित है। अब ये खसरा क्या है बेटा, ये एक बीमारी होती है, ठीक है ना। क्या है ये, एक बीमारी है, पर्टिकुलर बीमारी है। तो देखो ये वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। जब आपका मित्र खसरा से पीड़ित है तो खसरा क्या है, खसरा एक बेटा वायरस, वायरस जनित संक्रामक रोग है, जो किसके द्वारा फैलता है, वायरस के द्वारा फैलता है। किसके द्वारा फैलता है, वायरस अंग्रेजी शब्द है और hindi में उसको क्या कहते हैं, विषाणु कहते हैं। किसके द्वारा फैलता है, वायरस के द्वारा फैलता है। अतः जो खसरा है, खसरा से पीड़ित जो मित्र, जो मित्र है वो उसके संक्रमण आपस में आएगा, उसके संपर्क में आएगा, तो क्या होगा कि जो वायरस है वो वायरस उसके व्यक्ति में जा सकता है, है ना। उसके संपर्क में रहने से जो उसका दोस्त है, जो उसका मित्र है, वो व्यक्ति भी क्या हो जाएगा, रोगी हो सकता है। क्यों? क्योंकि ये वायरस के द्वारा फैलने वाली बीमारी है, वायरस जनित संक्रामक रोग है। और आपको पता है कि ये जो वायरस के द्वारा फैलने वाली जो बीमारियां होती हैं, ये बीमारियां हवा के माध्यम से क्या होती हैं, वातावरण में फैलती हैं। इसीलिए मास्क बहुत जरूरी है। जब भी आप घर के बाहर निकलें तो मास्क लगा के निकलें। क्यों? क्योंकि आप बाहर वातावरण में जो हमारे दोस्त हैं या फिर जो हमारे दोस्त नहीं हैं और लोग रास्ते में चल रहे हैं, उस, उसमें से किस व्यक्ति को कौन सी बीमारी है ये आपको नहीं पता है, ठीक है ना। अगर आप मास्क लगा के निकलेंगे तो ये जो वायरस जनित संक्रामक रोग है जो हवा से के माध्यम से फैलता है और आपके अंदर कैसे जाएगा, या तो नाक के माध्यम से या फिर मुंह के माध्यम से। अगर आप मास्क लगाए रहेंगे तो ये वायरस जनित जो संक्रामक रोग हैं ये हमारे शरीर के अंदर प्रवेश नहीं कर पाएंगे और आप इनसे आसानी से बच जाएंगे, ठीक है ना। तो अगर आपको बचना है तो आपको मास्क लगा के रहना है। और दूसरी बात कि अगर आपका कोई दोस्त खसरा से पीड़ित है तो फिर इस कंडीशन में क्या होगा कि वो आप भी बीमार पड़ सकते हैं उस व्यक्ति के संपर्क में आने से। इसलिए कौन सी आंसर सही है, तो सी वाला आंसर क्या है बेटा यहां पर सही है, ठीक है। अब कह रहा है कि एक बच्चा अपनी बीमारी के विषय में नहीं बता पा रहा, एक कोई छोटा बच्चा है वो अपनी बीमारी के बारे में नहीं बता पा रहा है, तो हम कैसे पता करेंगे कि वो क्या है, बीमार है और उसे कौन सी बीमारी है। ये दो क्वेश्चन यहां पर आ रहे हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि हम कैसे पता करेंगे बच्चा बीमार है, तो बेटा बीमार होने की स्थिति में क्या होता है, जो बच्चे का व्यवहार है, है ना, जो हमारा व्यवहार होता है जब हम बीमार होते हैं तो जो हमारा व्यवहार है वो सामान्य नहीं रहता, मतलब एक अजीब सा रहता है ना। मतलब अगर आपको बुखार आ जाएगा तो फिर आपका ना खेलने का मन करेगा ना खाने का मन करेगा, आप लेटे रहोगे, है ना, मन करेगा कि हम क्या करें, लेटे रहें। तो अगर कोई बीमार है तो कैसे पता चलेगा, हमारे व्यवहार में परिवर्तन आएगा, ठीक है ना, वो सामान्य नहीं रहेगा। क्या होगी, या तो कोई पीड़ा होगी, दर्द होगा, या फिर किसी रोग के कारण या तो वो बच्चा रोएगा या फिर भोजन ग्रहण नहीं करेगा, ना खाना खाएगा, है ना, उल्टी हो सकती है, वॉमिटिंग हो सकती है, उल्टी हो सकती है, ठीक है ना, शरीर का तापमान बढ़ सकता है। जब बुखार आता है तो क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ जाता है, ठीक है ना, वही खांसना है, छींकना, ये सारे क्या होते हैं, लक्षण होते हैं, ठीक है, जिससे क्या पता चलेगा कि बच्चा बीमार है। अब दूसरा क्वेश्चन यहां पर यह आता है कि चलो ये सारे तो लक्षण हो गए, खांसना, छींकना, हमारी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ना, बुखार में टेम्परेचर जो है ज्यादा हो जाता है, तापमान, शरीर गर्म होने लगता है, तो ये सारी चीजें लक्षण हैं जिससे क्या पता चलेगा कि वो बच्चा बीमार है। वहीं दूसरी बात ये कैसे पता चलेगा कि उसे कौन सी बीमारी है, तो जब अगर मान लो उसको उल्टी आ रही है या उसको दस्त है, मतलब लूज मोशन, बार बार फ्रेश होने जाना, ठीक है ना, या फिर वो भोजन नहीं कर रहा है, या फिर वो उसको बुखार है, ठीक है ना, सुस्त है, बेचैन है, कोई परेशानी है, ये सब सारी चीजें हैं, तो क्या होगा, बच्चे को क्या हो सकता है, डायरिया हो सकता है। कैसे पता चलेगा, जब आप डॉक्टर के पास जाओगे। अगर ये सारी चीजें हैं, अगर ये सारे के सारे लक्षण दिखाई दे रहे हैं, तो इसका मतलब बच्चे को क्या हो सकता है, डायरिया हो सकता है। डायरिया मतलब जो, जो छोटे बच्चे होते हैं उनको बार बार जो है लेटरिन जाना पड़ता है, है ना, उसको हम लोग क्या कहते हैं, डायरिया कहते हैं, hindi में अतिसार कहते हैं। तो ये कब पता चलेगा, जब डॉक्टर के पास जाओगे, ठीक है ना। तो यह जो रोग है, जो यह रोग है ये कैसे फैलता है, तो ये प्रदूषित खाद्य पदार्थ से फैलता है। अब देखो ये यहां पर तुम्हारे लिए ज्यादा महत्वपूर्ण है। या फिर कैसे फैलता है, दूषित जल के कारण फैलता है। तो समझ रहे हो कि आपको जो पानी पीना है, जो जल पीना है, वो दूषित नहीं होना चाहिए। दूषित कैसे होगा कि अगर आप इस गिलास में जो पानी है उसको ढक के नहीं रखोगे और यही पानी अगर आप पी लोगे, या फिर इस पानी के अंदर तुमने हाथ डाल दिया है ना, बहुत से लोग पानी कैसे पीते हैं, ऐसे गिलास पकड़ते हैं। अब अगर तुम ऐसे गिलास पकड़ोगे तो ये उंगली तुम्हारे गिलास के अंदर पानी में है और फिर तुम पानी पियोगे तो एक तो पानी खुला रखा है, या फिर तुमने उंगली जो है पानी के अंदर डाल रखी है, तो जल क्या हो गया, दूषित। या फिर तुमने भोजन को ढक करके नहीं रखा है, अगर तुम खाने को ढक करके नहीं रखोगे तो खाद्य पदार्थ कैसा हो गया, दूषित खाद्य पदार्थ हो गया। तो इस कार इन सारी चीजों से क्या होता है, ये बीमारी फैलती है। वहीं यह जो रोग है ये जीवाणु के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है, जीवाणु के द्वारा होता है, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है सिगेल। क्या नाम है जीवाणु का, सिगेल नाम है, ठीक है ना। तो यह इस जीवाणु के द्वारा होता है, या फिर ये प्रोटोजोआ के द्वारा भी हो सकता है, ठीक है ना, जिस प्रोटोजोआ का नाम क्या होता है, एंट अमीबा हिस्टोलिटिका। क्या नाम है, एंट अमीबा हिस्टोलिटिका नाम होता है किसका? जीवाणु का, ठीक है, ए प्रोटोजोआ का। तो ये जो प्रोटोजोआ है इसका नाम क्या होता है? एंट अमीबा हिस्टोलिटिका इसका नाम है, या फिर ये जीवाणु के द्वारा भी हो सकता है जिसका नाम क्या है? सिगेल है। तो इसके द्वारा ये बीमारी हो सकती है। तो कैसे पता चलेगा कौन सी बीमारी है? जब आप डॉक्टर के पास जाओगे उसको बताओगे भैया हमारे बच्चे को या हमको ये ये लक्षण आ रहे हैं, है ना, खांसी आ रही है और टेम्परेचर बढ़ गया है, हमको वॉमिट, हमको बार बार फ्रेश होने जाना पड़ता है, तो डॉक्टर आपको बताएगा कि इन सारे लक्षणों का मतलब है कि आपको क्या हो गया है, डायरिया हो गया है, अतिसार हो गया है। और यह क्यों हुआ है? या तो किसी जीवाणु की वजह से या फिर किसी प्रोटोजोआ की वजह से। जीवाणु का नाम यहां पर महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। जीवाणु कौन सा है? सिगेल। और प्रोटोजोआ कौन सा है? तो एंट अमीबा हिस्टोलिटिका है। अब ये होता कैसे है, ये बीमारी कैसे फैलती है? ये बीमारी फैलती है प्रदूषित खाद्य पदार्थ से या फिर दूषित जल से। तो कभी भी खाद्य पदार्थ या जल कैसा नहीं होना चाहिए, प्रदूषित नहीं होना चाहिए, उसको खुले में नहीं रखना है, भोजन को हमेशा ढक के रखना है, पानी को हमेशा ढक के रखना है, खाना खाने से पहले हाथ धुलने हैं, खाना खाने के बाद भी हाथ धुलने हैं। अगर आप ये सारी चीजें करेंगे तो ये बीमारियां बच्चों को भी नहीं होंगी और आपको भी भविष्य में नहीं होंगी, ठीक है। वहीं अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कुछ बच्चे अन्य बच्चों की अपेक्षा जल्दी बीमार हो जाते हैं। अभी कभी-कभी क्या होता है ना कि मान लो उस बच्चे को कोई बीमारी हुई, मतलब आप एक ही वातावरण में रह रहे हो लेकिन आपके दोस्त को बीमारी हो गई, आपको नहीं हुई, या आपको हो गई दूसरे को नहीं हुई, तो कुछ बच्चे दूसरे बच्चों की अपेक्षा जल्दी जल्दी बीमार पड़ते हैं, जबकि वे समान स्थान पे रहते हैं, एक ही जगह रह रहे हैं, एक ही घर में रह रहे हैं, या आपके पड़ोस में कोई बच्चा रह रहा है, आपका दोस्त रह रहा है, वो बीमार हो गया आप नहीं हुए, या आप बीमार हो गए वो नहीं हुआ। ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्या कारण है? तो बेटा ऐसा कारण इसलिए है क्योंकि कुछ बच्चे जल्दी बीमार हो जाते हैं। इसका कारण यह है कि जो घरेलू और जो व्यक्तिगत स्वच्छता है, क्या स्वच्छता हमारे घर के अंदर, भाई अगर हम बीमार हो रहे हैं, अगर हम बीमार हो रहे हैं या मेरा कोई दोस्त बीमार हो रहा है, तो उसका कारण क्या है? हम बीमार हो रहे हैं या फिर मेरा कोई अगर दोस्त बीमार हो रहा है, उसका कारण यह है कि या तो मेरे घर में या फिर उसके घर में क्या है, घरेलू और व्यक्तिगत स्वच्छता नहीं है। क्या है? अस्वच्छ भोजन है, भोजन खुला हुआ रखा रहे, भोजन को ढका ही नहीं बनाने के बाद, या फिर कुपोषण एवं संतुलित आहार, आहार जो हम लोग ले रहे हैं, अब डेली पिज्जा आ रहा है भाई साहब, डेली मोमोज आ रहे हैं, डेली बर्गर खा रहे हैं, डेली चाउमीन खा रहे हैं, तो ये हमको संतुलित आहार नहीं मिल पा रहा है, ठीक है ना। तो एक ही स्थान पर रहने के बावजूद अगर हमारा जो खान पान है वो संतुलित नहीं है, कभी कभी खा रहे हैं तो चलेगा, लेकिन अगर डेली ही अगर हम इन सब चीजों को खा रहे हैं ना, हमको अगर कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन, मिनरल्स अगर नहीं मिल रहे हैं भोजन में, संतुलित आहार नहीं मिल रहा है, तो फिर वो क्या कुपोषण का कारण बनता है। या फिर वही जो घरेलू या व्यक्तिगत स्वच्छता नहीं है, ठीक है ना, साफ सफाई नहीं है, तो वो भी क्या होता है, बीमारी का कारण बनता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन कह रहा है स्वस्थ व्यक्ति के लिए आवश्यक कोई चार कारक बताओ। ऐसे कोई चार कारण बताओ जिससे व्यक्ति क्या रह सके, स्वस्थ रह सके। तो बेटा सबसे पहला कारण क्या है कि पर्यावरण स्वच्छ होना चाहिए, उचित जन स्वास्थ्य सेवाएं होनी चाहिए, मतलब कि पब्लिक टॉयलेट्स होने चाहिए। क्या होना चाहिए? पब्लिक टॉयलेट होना चाहिए। अब कोई व्यक्ति बाहर गया, अगर मान लो उसको बाथरूम जाना है, तो अगर वो रोड के किनारे कहीं खड़े होकर के बाथरूम कर लेगा तो उससे क्या वातावरण क्या होगा, रोग युक्त हो जाएगा, फिर वहां बीमारियां फैलेंगी। इसलिए उचित जन स्वास्थ्य सेवाएं होनी चाहिए, पब्लिक टॉयलेट्स उचित होने चाहिए, वहां पर साफ सफाई होनी चाहिए और पर्यावरण भी स्वच्छ होना चाहिए। दूसरा दूसरा व्यक्तिगत स्वच्छता होनी चाहिए और संक्रामक रोगों को वो क्या करती है, रोकती है। व्यक्तिगत मतलब हम साफ सुथरे रहें, हम फिर वही बात आ गई, हम साफ सुथरे कैसे रहेंगे, तो जब भी कोई चीज खाने जाएंगे तो हाथ धुल के जाएंगे, पानी पीना होगा तो गिलास धुलेंगे, वो गिलास को में जो पानी है उसको ढक के रखेंगे। तो ये सारी क्या हो गई, ये हो गई व्यक्तिगत स्वच्छता हो गई। क्या हो गई? व्यक्तिगत स्वच्छता। उसी प्रकार से तीसरा पॉइंट कह रहा है कि हमारे शरीर के प्रति जो हमारे जो प्रतिरक्षा तंत्र है, जो हमारा इम्यून सिस्टम है, इसकी चर्चा आगे चल के चल करके करेंगे। जो हमारा इम्यून सिस्टम है वो क्या होना चाहिए, उचित संतुलित भोजन तथा काफी पोषण युक्त आवश्यक है। अगर हमको अच्छा प्रतिरक्षा तंत्र चाहिए, कैसा? अगर हमको अच्छा प्रतिरक्षा तंत्र चाहिए तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमको संतुलित भोजन करना पड़ेगा और पोषण युक्त भोजन खाना पड़ेगा, जिससे हमारा प्रतिरक्षा तंत्र, इम्यून सिस्टम मजबूत रहे। बाई चांस मान लो अगर कोई जीवाणु या विषाणु हमारे शरीर के अंदर प्रवेश करता भी है तो हमारा प्रतिरक्षा तंत्र मजबूत होने की वजह से, अच्छा होने की वजह से वो हमारा इम्यून सिस्टम क्या करेगा, हमारे अंदर आने वाले जीवाणुओं को, विषाणुओं को मार देता है और आप बीमार नहीं पड़ते हैं। इसलिए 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 प्रतिरक्षा तंत्र का अच्छा होना बहुत ही ज्यादा क्या है, जरूरी है। ठीक है, वहीं चौथा पॉइंट क्या आ जाएगा, गंभीर रोगों के विरुद्ध क्या रहना है, टीकाकरण कराना है, प्रतिरक्षाकरण कराना है, जिसको बोलते हैं वैक्सीन लगवाना। तो अगर कोई ऐसी भी, जैसे अभी कोरोना चल रहा था तो क्या हुआ, भारत सरकार ने फ्री में हर व्यक्ति को क्या किया, वैक्सीन लगाया। क्यों फ्री में क्यों लगाया? क्योंकि ये क्या था, ये जरी, ये जरूरी है और ये गंभीर रोग है। कैसा रोग है? ये गंभीर रोग है और गंभीर रोग से बचने के लिए क्या करना है, फिर हर व्यक्ति का क्या होना चाहिए, वहां पर टीकाकरण होना चाहिए। अब पैसे की वजह से अगर मान लो कोई टीकाकरण नहीं करवाएगा तो उस एक व्यक्ति से फिर वो बीमारियां सबको फैलेगी। इसलिए भारत सरकार ने क्या किया, हमारी सरकार ने, कि हर एक व्यक्ति को, चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो चाहे कैसे दबके का प्राणी हो, सभी को क्या किया, फ्री ऑफ कॉस्ट वैक्सीन वहां पर लगवाई। ठीक है, तो इस तरह जो गंभीर रोग होते हैं इनके प्रति क्या किया जाता है, टीकाकरण किया जाता है, जिससे बीमारी को फैलने से रोका जा सके। वहीं कह रहा है निम्न को स्पष्ट कीजिए कि जो रोग के प्रभाव को किस प्रकार से कम किया जा सकता है। तो ऐसे उपचार उपलब्ध कराए जाने चाहिए जो रोगों के लक्षण को कम करे। ऐसा उपचार, ऐसा ट्रीटमेंट देना चाहिए जो क्या करे, रोगों के लक्षणों को कम करे। रोग के प्रभाव को कम करने के लिए टीके का उपयोग भी किया जाता है, जैसे कि अभी टीकाकरण किया गया था। ठीक है, इसके अलावा दूसरा क्वेश्चन कह रहा है, दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि सूक्ष्म जीवों को किस प्रकार से मारते हैं, जो छोटे छोटे जीव हैं उनको किस प्रकार से खत्म किया जा सकता है। तो उसके लिए क्या आती है, एंटीबायोटिक्स आती है। एंटीबायोटिक क्या होती है, मेडिसिन होती है। ठीक है, एंटीबायोटिक क्या होती है, एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है। एंटीबायोटिक क्या है, मेडिसिन है, दवाई। ऐसी दवाइयां होती हैं जो सूक्ष्म जीवों को, वायरस को, बैक्टीरिया को, कवक, कवक या फिर प्रोटोजोआ, जो क्या करते हैं, जो रोग पैदा करते हैं, इसकी वृद्धि को अवरुद्ध कर देते हैं, इसकी वृद्धि को रोक देते हैं। तो अगर आपको सूक्ष्म जीवों को मारना है, मतलब कि आप लोगों ने दूषित जल या दूषित भोजन कर लिया है, दूषित पानी पी लिया है, तो अब वो बीमारी आपके अंदर ना बढ़े, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एंटीबायोटिक्स लेनी पड़ेगी, दवाई लेनी पड़ेगी, मेडिकल स्टोर जाना पड़ेगा, डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। और जब वो आप दवाइयां लेंगे, जब आप वो दवाइयां, वो मेडिसिन आप लेंगे एंटीबायोटिक के रूप में, तो उससे जो जीवाणु है, विषाणु है, जो कवक है, जो प्रोटोजोआ है, वो क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। अब ये आपका होमवर्क है, ठीक है, इतने सारे क्वेश्चंस हमने कराए हैं और ये दो क्वेश्चन आपको करने हैं। ठीक है, क्या करना है, पहला क्वेश्चन है अच्छे स्वास्थ्य के लिए कोई दो आवश्यक स्थितियां बताओ, ठीक, और दूसरा रोग मुक्त रहने के लिए कोई दो आवश्यक परिस्थितियां। ये अब आपको करने हैं दो क्वेश्चन और ये आपको बताने हैं। हालांकि हमने आपको सारा कुछ बता दिया है, अगर आपने लेक्चर को ध्यान से सुना होगा तो बहुत ही आसान से क्वेश्चन है और आपने इन लोगों को कर लिया होगा, ठीक है ना। तो बहुत बहुत धन्यवाद और जरूर बताइए कि आज का लेक्चर आपको कैसा लगा, किस तरह से ये आज का लेक्चर, आज का टॉपिक आपके जीवन को परिवर्तित कर सकता है, क्या आज का लेक्चर आपके जीवन को परिवर्तित करेगा, और एग्जाम के पर्सपेक्टिव से तो महत्वपूर्ण है ही। तो आप हमको कमेंट करके जरूर बताएंगे कि आज का लेक्चर आपको कैसा लगा। धन्यवाद मेरे प्यारे प्यारे छोटे छोटे भाइयों।